हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब लोग? I hope all of you are doing amazingly great. First of all welcome to this amazing platform of PhysicsWallah. तो आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं and the name of this topic is inverse trigonometric function. तो इस चैप्टर से आप बहुत सारी चीजें सीखोगे, इस चैप्टर से आपकी फंक्शन की अंडरस्टैंडिंग बहुत बढ़ जाएगी, inverse functions क्या होते हैं उसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, साथ के साथ trigonometry का भी एक अच्छा रिवीजन हो जाएगा इस चैप्टर से। तो अगर मैं इस चैप्टर के बारे में कुछ बातें बोलूं तो सबसे पहले तो ये बोलूंगा कि भाई बहुत कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है। जनरली हम कभी भी कोई नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे होते हैं ना, तो पहला लेक्चर उसका इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता, धीरे धीरे इंपॉर्टेंस बढ़ती चली जाती है। जनरली graph ये रहता है, जैसे कि अगर मैं, अ, क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्टार्ट करूं तो धीरे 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 लेवल बढ़ता चला जाएगा और कॉन्सेप्ट्स इंक्रीज होते चले जाते हैं। बट ये चैप्टर ऐसा है ना जिसके अंदर सारे कॉन्सेप्ट आपको पहले लेक्चर में मिल जाएंगे। उसके बाद में पूरा जो चैप्टर है, आगे के जितने भी Lectures होने वाले हैं वो फर्स्ट लेक्चर के कॉन्सेप्ट के ऊपर डिपेंडेंट रहने वाले हैं। ठीक है, सारे जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो आज आप इसी लेक्चर में सीख जाओगे। उसके बाद में आगे तो एप्लीकेशन है इन कॉन्सेप्ट की, तो इसलिए इसका पहला लेक्चर बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। ठीक है, जनरली किसी भी टॉपिक का पहला लेक्चर इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है जितना कि इस टॉपिक का है। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे, बिल्ड करेंगे इस चैप्टर पे, कॉन्सेप्ट को बिल्ड करेंगे, एक कहानी की तरह सुनेंगे हम लोग, है ना। आज मैं आपके सामने एक नया चैप्टर पढ़ाने नहीं आया हूं, एक कहानी सुनाने आया हूं inverse trigonometric functions की। ठीक है, अब इस कहानी को शुरू करने से पहले कुछ बातें आपको इनवर्स की पता होनी चाहिए कि भाई inverse function होता क्या है, इनवर्स ऑफ ए फंक्शन क्या होता है। ठीक है, तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये आता है, जैसे देखो एक फंक्शन हमने लिया है, है ना, एक फंक्शन हमने ले लिया है सेट ए से सेट बी के बीच में। ठीक है, फंक्शन बेसिकली इनपुट आउटपुट का गेम है। तो सपोज ये कुछ इनपुट है 1 2 3 5, लेट्स से कुछ आउटपुट है 8 9 13 12, लेट्स से। ठीक है, कुछ इनपुट है कुछ आउटपुट है, और हमने ये फंक्शन इस तरीके से डिफाइन किया है, एक फंक्शन डिफाइन कर दिया from set A to set B, जिसके अंदर अगर इनपुट मैं 1 रख रहा हूं तो आउटपुट 8 आ रहा है, है ना, ऐसे मैंने डिफाइन कर दिया। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि देखो एफ ऑफ 1 की वैल्यू 8 आ रही है, एफ ऑफ 2 की वैल्यू 9 आ रही है, एफ ऑफ 3 की वैल्यू 13 आ रही है, एफ ऑफ 5 की वैल्यू 12 आ रही है। अब इनवर्स क्या होता है कि इनवर्स क्या करेगा, इनपुट आउटपुट को इंटरचेंज कर देगा। हाँ जी, तो अगर ये फंक्शन सेट ए से सेट बी फंक्शन एफ है, तो यहां पे सेट बी से सेट ए फंक्शन अपन एफ इनवर्स डिफाइन कर सकते हैं यहां पे, जिसके अंदर इनपुट आउटपुट का गेम बदल रहा है। मतलब यहां पे अगर एफ ऑफ 1 की वैल्यू देखो कितनी आ रही है, एफ ऑफ 1 की वैल्यू 8 है, f of 1 is equal to 8। इसी चीज को लिखेंगे 1 is equal to f inverse of 8।
देखो वन इनपुट करने पे एट आउटपुट आ रहा था, इनवर्स क्या करेगा, उस गेम को बदल देगा कि अब एट इनपुट कर रहे हो तो वन आउटपुट आ रहा है। तो अगर फंक्शन सेट ए से सेट बी डिफाइंड है तो एफ इनवर्स बी से ए डिफाइंड होगा, जिसके अंदर इनपुट आउटपुट बदल जाते हैं। फिर हमने एक इंपॉर्टेंट चीज सीखी थी, ये तो हो गया इनवर्स, कि इनवर्स में इनपुट आउटपुट बदल रहे हैं, ठीक है। बट इसके बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि inverse exist, inverse exist only for bijective functions. हाँ जी, बाइजेक्टिव फंक्शन, हर फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट करे ऐसा जरूरी नहीं है, है ना। ऐसा नहीं होता कि हर फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है। इनवर्स सिर्फ और सिर्फ बाइजेक्टिव फंक्शन का एग्जिस्ट करेगा। अब बाइजेक्टिव फंक्शन क्या होते हैं, बाइजेक्टिव फंक्शन होते क्या है सर? वैसे तो इसके बारे में हमने बात करी थी, है ना, सदियों से इसके बारे में बात करते हुए आ रहे हैं बाइजेक्टिव फंक्शन क्या होते हैं। और फंक्शंस के पूरे लेक्चर के अंदर हमने बाइजेक्टिव मतलब one one and onto function होते हैं, ऐसे फंक्शन जो वन वन है एंड ऑन टू है, इस टाइप के फंक्शंस को अपन बाइजेक्टिव फंक्शन बोलेंगे। देखो ये फंक्शन आपके सामने दिया है, ये मैंने वन वन फंक्शन दिया है, ठीक है, मतलब मैनी टू वन नहीं है। वन वन क्या हो गया, जो मैनी वन ना हो, कि ऐसा ना हो कि दो अलग अलग इनपुट पे सेम आउटपुट आ रहा है, उस टाइप के फंक्शन को मैनी वन बोलेंगे। और मैनी वन फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। सिंपल सी बातें हैं। देखो गाइस, अगर मैंने एक मैनी वन फंक्शन बनाया है, जैसे ये मैनी वन फंक्शन हो गया, ये फंक्शन हो गया from set A to set B, ये मैनी टू वन फंक्शन हो गया, बट इसका इनवर्स जो अपन डिफाइन करेंगे that will not be a function. इसका इनवर्स फंक्शन क्यों नहीं है? क्योंकि देखो यहां पे तो हो रहा था दो अलग अलग इनपुट पे सेम आउटपुट मिल रहा था। अब एफ इनवर्स में क्या हो रहा है कि एक इनपुट पे दो अलग अलग आउटपुट मिल रहे हैं, जो कि फंक्शन की डेफिनेशन को डिफाई कर देगा। क्योंकि फंक्शन वही होता है जिसके अंदर भैया एक इनपुट पे दो अलग अलग आउटपुट नहीं मिलने चाहिए, है ना। फंक्शन में सिंपल सी बात यह है कि अपन ने कुछ इनपुट डाला तो दो अलग अलग आउटपुट नहीं मिलने चाहिए। यहां पे एफ इनवर्स में क्या हो जाएगा, एक इनपुट पे दो अलग अलग आउटपुट मिल गए, इसलिए मैनी वन फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता है। तो फंक्शन को वन वन होना पड़ेगा तभी जाके इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। समझ में आई बात है कि फंक्शन को वन वन होना पड़ेगा तभी जाके इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, अदरवाइज उसका इनवर्स एक फंक्शन ही नहीं है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि फंक्शन को ऑन टू भी होना पड़ेगा, मतलब फंक्शन इनटू नहीं हो सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि कहीं पे, है ना, देखो ये वाला फंक्शन इनपुट हो गया है, समझ में आ रही है फंक्शन इनपुट कैसे, कि ये वाला पॉइंट range में नहीं है, इसके कोडोमेन एंड range इक्वल नहीं है, ठीक है। ये वाला पॉइंट याद है, range क्या होती है, कोडोमेन क्या होती है। कोडोमेन तो एंटायर सेट भी हो गया, range वो वैल्यू जो कि एक्चुअली अचीव कर पा रहा है, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू अचीव नहीं कर पा रहा है, और अगर अपन इसका इनवर्स निकालेंगे बच्चा लोग, अगर अपन इसका इनवर्स निकालेंगे तो बेसिकली इस इनपुट पे कोई आउटपुट ही नहीं आ रहा है।
और फंक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हर इनपुट पे आउटपुट मिलना चाहिए। अब इसका इनवर्स जो फंक्शन होगा उसके लिए इस इनपुट पे कोई आउटपुट नहीं मिल रहा है। तो हमेशा अपन ये बात ध्यान रखेंगे कि बाइजेक्टिव फंक्शन का ही इनवर्स एग्जिस्ट करता है। Inverse exist only for bijective function, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, कि inverse exist only for bijective function, ये पहली इंपॉर्टेंट बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि the graph of the graph of y is equal to fx and y is equal to f inverse x are symmetric, are symmetric about, about the line, about the line y is equal to x। ये दूसरी हमने इंपॉर्टेंट बात पढ़ी थी कि एक फंक्शन का graph और उसके इनवर्स का graph सिमेट्रिक होता है about the line y is equal to x। क्योंकि याद करो वही तो चीज हो रही है कि इनपुट आउटपुट बदल रहे हैं, x एंड y आपस में इंटरचेंज हो जा रहे हैं। तो जब x एंड y को आपस में इंटरचेंज किया गया तो graph जो होगा वो है ना मिरर इमेज होगा एक दूसरे का about the line y is equal to x, ठीक है। चलिए, तो दो बातें हमने अच्छे से याद कर ली है कि inverse exist only and only for bijective function, the graph of y is equal to fx and f inverse x are symmetric about the line y is equal to x, ठीक है। चलिए अब गाइस सवाल उठता है, ठीक है, कि ITF क्या है, Inverse Trigonometric Function क्या है भाई, ठीक है। Trigonometric Function तो हमें पता है, Trigonometric Function के बारे में इतनी तो नॉलेज है ही अपने पास कि fx is equal to sin x ये एक Trigonometric Function है। यहाँ पे जो इनपुट जा रहा है ना, वो इनपुट कुछ ना कुछ एंगल जाएगा। जैसे अगर x की वैल्यू मैंने पाई बाई फोर रख दी है ना, x की वैल्यू पाई बाई फोर रख दी तो मतलब sine of pi by four मिलेगा, sine of pi by four की वैल्यू वन बाई रूट टू आती है। बच्चे बच्चे को ये बात पता है, है ना, कि sine of pi by four is equal to root two. यहां पे इनपुट कुछ एंगल जा रहा है और आउटपुट ये sine की वैल्यू है इस एंगल पे, राइट। तो अगर अपन इनवर्स डिफाइन करना चाहते हैं, जिसको कि अपन रिप्रेजेंट करते हैं sine inverse ऑफ x, ठीक है, sine inverse ऑफ x में क्या होगा कि इनपुट आउटपुट बदल जाएंगे। Sine x के लिए इनपुट एंगल था, sine इनवर्स x के लिए आउटपुट एंगल होने वाला है। हाँ जी, sine इनवर्स x के लिए आउटपुट एंगल होने वाला है। जैसे कि अगर मैं आपसे वैल्यू पूछूं sine inverse of one by root two, तो ये एक एंगल आएगा, ठीक है, sine inverse of one by root two will be an angle. और इधर से देख के आप इतना तो कमेंट कर ही सकते हो कि sine inverse of one by root two is equal to pi by four, ठीक है। बट सवाल उठता है यहां पे कि भैया Sine inverse of one by root two pi by four आपने बोल दिया। अब कोई बच्चा ये डाउट पूछ सकता है कि sir sine of five pi by four वो भी तो one by sine of three pi by four, second quadrant में भी sine फिर से वन बाई रूट टू होगा, sine of three pi by four, इसकी वैल्यू भी वन बाई रूट टू है, है ना। Sine of pi by four की भी वैल्यू वन बाई रूट टू है, sine of three pi by four की भी वैल्यू वन बाई रूट टू है। तो क्या sir three pi by four is equal to sine inverse one by root two हो जाएगा? क्योंकि फिर पंगा फंस गया कि देखो इनवर्स फंक्शन ने दो अलग अलग वैल्यूज दे दी, sine inverse one by root two की वैल्यू थ्री पाई बाय फोर भी आ रही है, sine inverse one by root two की वैल्यू पाई बाय फोर भी आ रही है, तो ये एक फंक्शन तो हुआ ही नहीं, ठीक है। क्योंकि इनवर्स के लिए तो फंक्शन के लिए बेसिक चीज क्या है, फंक्शन के लिए बेसिक चीज है कि अपन एक इनपुट डाले, एक से ज्यादा आउटपुट नहीं मिलने चाहिए। अपन ने कुछ एक इनपुट क्लिक किया, एक से ज्यादा आउटपुट अपने को नहीं दिखाई देने चाहिए। बट यहाँ पे कुछ ऐसा ही हो रहा है कि देखो sine inverse one by root two, input one by root two डाला, angle three pi by four मिल रहा है। यहाँ पे इनपुट वन बाई रूट टू डाला, एंगल पाई बाय फोर मिल रहा है। तो किसको लिया जाए, किसको हटाया जाए, है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज अपन ने सबसे यहाँ पे यही सीखी है कि the ITF denoted by किसी Inverse Trigonometric Function को अपन या तो sine इनवर्स एक्स से डिनोट कर सकते हैं या फिर आर्क sine एक्स ऐसा भी लिखते हैं, ठीक है। Arc sine x and sine inverse x are the same thing. तो sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, है ना, ये सारे जो Inverse Trigonometric Function है कुछ एंगल्स देने वाले हैं, कुछ एंगल्स देंगे। ये इंपॉर्टेंट बात अभी यहाँ पे सीखी अपन ने कि जितने भी Inverse Trigonometric Function हैं कुछ ना कुछ एंगल्स देंगे, ठीक है। sine x के अंदर कुछ एंगल इनपुट जा रहा था, अब sine इनवर्स एक्स के अंदर एंगल आउटपुट आने वाला है, ठीक है, इनपुट आउटपुट बदल रहा है। बट सवाल फिर से यही कि भैया कैसे एग्जिस्ट करेगा, है ना। एग्जिस्ट करेगा तो कैसे करेगा, क्योंकि आपने तो अभी अभी बोला था कि inverse exist only and only for a bijective function, है ना। But trigonometric functions such as fx is equal to tan x, fx is equal to sin x, etcetera are not bijective. ये जितने भी फंक्शन है sin x, cos x, tan x, ये बाइजेक्टिव तो नहीं है, क्योंकि ये मैनी वन फंक्शन है, पीरियोडिक फंक्शन है, रिपीट होते हैं, राइट। sin x की वैल्यू पाई बाय फोर पे भी वन बाई रूट टू आती है, थ्री पाई बाय फोर पे भी वन बाई रूट टू आती है, ठीक है। तो ये जो फंक्शंस हो गए मैनी वन फंक्शन है, है ना, रिपीट कर रहे हैं बार बार। Then how does there these inverse exist, है ना, इनके इनवर्स कैसे एग्जिस्ट कर रहे हैं फिर? अगर sine x many one function है तो इसका इनवर्स कैसे एग्जिस्ट कर रहा है, अब ये सवाल उठता है। और यही सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इस चैप्टर का कि उनका इनवर्स कैसे एग्जिस्ट कर रहा है बाय Changing their definition, changing their definition, है ना, उनकी डेफिनेशन ही बदल लेंगे अपन। साइन एक्स की डेफिनेशन बदल देंगे और डेफिनेशन बदल के उसका इनवर्स एग्जिस्ट कराएँगे। डेफिनेशन बदलने का मतलब क्या कि अपन उसको ऐसे डिफाइन करें कि वो वन वन एंड ऑन टू हो जाए, है ना। मतलब sine x, tan x, cot x, ये जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है इनको ऐसे डिफाइन करो, ऐसे डिफाइन करो कि ये बाइजेक्टिव बन जाए, one one and on to बन जाए, ठीक है, तभी इसका इनवर्स एग्जिस्ट कर पाएगा। इनकी डेफिनेशन बदलनी पड़ेगी, है ना, इनकी डेफिनेशन बदलनी पड़ेगी और इस तरीके से अपन डेफिनेशन बदलेंगे कि ये one one and on to बन जाए तो अपन बोलेंगे कि इनका इनवर्स एग्जिस्ट कर जाएगा। अब डेफिनेशन कैसे बदलने वाले हैं, ये है अगला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो domain, range and graph of ITF अब हम स्टार्ट करने वाले हैं कि साइन इनवर्स एक्स क्या होता है, कॉस इनवर्स एक्स क्या होता है, उनकी Domain range क्या होती है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस पूरे चैप्टर का, ठीक है। तो अभी देखो f x is equal to sine x, अगर मैं साइन एक्स को डिफाइन करता हूं, ठीक है, साइन एक्स कहां से कहां तक डिफाइन होता है generally? F x is equal to sine x, it is defined for all real number, है ना, यहां पे एक्स कोई भी रियल नंबर हो सकता है। बेसिकली इसको ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बीच में डिफाइन करते हैं, जिसका graph कुछ इस प्रकार से होता है। देखो साइन एक्स का graph जो होता है वो कुछ ऐसा रहता है गाइस, रिपीटेटिव फंक्शन रहता है, है ना, इस तरीके से। तो ये रिपीटेटिव फंक्शन है, ये जीरो हो गया, ये पाई बाय, ये पाई हो जाएगा, ये टू पाई हो जाएगा and so on, this is minus pi, ये वाला पॉइंट पाई बाय टू हो गया और ये वाला point minus pi by two हो गया। तो अभी तो देखो इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं कर पाएगा, इसका इनवर्स अभी एग्जिस्ट नहीं कर सकता अगर मैं ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बीच में डिफाइन कर रहा हूं। क्यों नहीं एग्जिस्ट कर सकता? क्योंकि मैनी वन है। मैनी वन मतलब कि अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करूंगा तो हॉरिजॉन्टल लाइन इसको कई जगह पे कट करेगी, तो इस टाइप के फंक्शन को अपन मैनी वन बोलते हैं। अगर हॉरिजॉन्टल लाइन एक से ज्यादा जगह पे कट कर जाए, अगर हॉरिजॉन्टल लाइन एक से ज्यादा जगह पे कट कर रही है, इसका मतलब ये हुआ कि अलग-अलग इनपुट पे सेम ही आउटपुट मिल रहा है, मतलब फंक्शन मैनी वन हो चुका है। तो अभी ये फंक्शन मैनी वन फंक्शन है। अब मैं इसको इस तरीके से डिफाइन करना चाहता हूं कि ये वन वन बन जाए, है ना। क्या अपन करना चाह रहे हैं, इस फंक्शन को वन वन बनाना चाह रहे हैं। तो वन वन बनाने के लिए मैं सिर्फ ये वाला पोर्शन कट करूंगा और सिर्फ इतना सा ही डिफाइन करूंगा, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। देखो डेफिनेशन बदलने की बात चली तो डेफिनेशन अपन इसकी बदल देते हैं कि अब मैं फंक्शन को डिफाइन कर रहा हूं minus pi by two to pi by two.
to minus one to one, f x is equal to sine x, ठीक है। F x is equal to sine x की डेफिनेशन बदल दी है कि अब ये फंक्शन सिर्फ माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में ही डिफाइंड है, ठीक है। Now this function is defined from minus pi by two to pi by two. Definition बदल दी। डेफिनेशन क्यों बदली? देखो सिर्फ graph इतना सा रह जाएगा अपने पास, ये इतना सा graph बचेगा। देखो ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के graph को उठाया, वो यहाँ पे रख दिया है, ठीक है। ये मैक्सिमम वैल्यू वन आ गई, ये मिनिमम वैल्यू यहाँ पे माइनस वन है। तो function minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में ही डिफाइंड है, ठीक है। एंड इसकी जो कोडोमेन है, कोडोमेन को माइनस वन से वन के बीच में डिफाइन कर दिया ताकि कोडोमेन एंड range सेम आ जाए। और ये फंक्शन देखो वन वन फंक्शन है, है ना, वन वन फंक्शन है क्योंकि हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो वो एक ही जगह पे कट कर रही है, हॉरिजॉन्टल लाइन एक से ज्यादा जगह पे कट नहीं कर रही है, मतलब फंक्शन वन वन हो गया। तो ये function one one and onto बना दिया। तो यहां से अपन क्या सीखे, यहां से अपन ये बात सीखे कि इसका तो इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, है ना, इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं कर सकता गाइस, क्योंकि ये मैनी वन फंक्शन है। बट इसका इनवर्स है ना, डेफिनेशन थोड़ी सी बदली और डेफिनेशन बदल के अब ये वाली जो डेफिनेशन आई है इसका इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। तो वही हम करने वाला है, ठीक है, अपन यही करेगा पूरे चैप्टर में। क्या करेगा अपन, पहले तो डेफिनेशन बदलेगा अपन, जैसे साइन एक्स की डेफिनेशन बदल दी सबसे पहले, अब मैं इसका इनवर्स निकालूंगा, फिर कॉस एक्स पे चलेंगे, फिर कॉस एक्स की डेफिनेशन बदलेंगे, फिर उसका इनवर्स निकालेंगे, फिर टेन एक्स की डेफिनेशन बदलेंगे, फिर उसका इनवर्स निकालेंगे। ये काम अभी अपन करने वाले हैं, ठीक है। ये कहानी है जो मेरे को आपको सुनानी है और ये कहानी आप मेरे साथ साथ सुने, मेरे साथ साथ लिखते रहें, क्योंकि देखो समझ में तो आ जाएगी बट कितना रिटेन कर पाओगे वो डिपेंड करता है कि आप साथ में लिख रहे हो कि नहीं लिख रहे हो। तो पॉज कर लो भले बीच में, साथ साथ लिखो, खुद से नोट्स बनाओ, खुद के हाथों से नोट्स बनाओ बहुत क्लैरिटी के साथ में। Although I know that you can download the notes, आप नोट्स बिल्कुल डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, बट साथ साथ लिखते हैं तो रिटेन अपन लंबा कर पाएंगे। तो ये मैं टिप देना चाहूंगा कि if you are studying this topic for the first time, अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तब तो डेफिनेटली नोट्स बनाओ। रिवीजन के लिए पढ़ रहे हो तो चलो ठीक है, आपके पास नोट्स ऑलरेडी बने हुए हैं, उसके अंदर थोड़ा इंप्रूवमेंट कर दोगे काफी है। बाकी अगर फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो नोट्स जरूर बनाओ, ठीक है। तो इसका तो इनवर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा है बट इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। अब इसका इनवर्स निकालते हैं, ठीक है। अब ये कहानी है इनवर्स निकालने की, ठीक है। तो इनवर्स किसका एग्जिस्ट कर रहा है, इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है f defined from minus pi by two to pi by two.
to minus one to one f x is equal to sine x, its inverse can exist guys. ठीक है, तो अपन सबसे पहले निकालने जा रहे हैं inverse of sine, sine inverse x के बारे में अपन बात करने वाले हैं। तो पहले तो sine x का graph बना लिया जाए इधर, ठीक है। sine x का graph जो हम देख पाएंगे वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच का graph होने वाला है, है ना। तो ये वाला पॉइंट हो गया minus pi by two, minus pi by two पे इसकी वैल्यू माइनस वन होती है, सही बात है। जीरो पे इसकी वैल्यू जीरो होती है, पाई बाई टू पे, पाई बाई टू पे sine x क्या दे देगा, वन वैल्यू दे देगा, और इसका graph कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है, कुछ ऐसा सा graph बनेगा इसका, है ना, ये देख सकते हैं। तो इसका graph ये बनेगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में ये graph है। तो अब ये इसकी Domain हो चुकी है, ये इसकी कोडोमेन हो चुकी है, और ये function one one and onto function है, इसका inverse एग्जिस्ट करेगा। अब इसका inverse कैसे निकालना है, देखो अब अपन डिफाइन करने वाले हैं f x is equal to sine inverse x, ठीक है, sine inverse of x. ये function था sine x, अब इसका inverse डिफाइन करने वाले हैं f x is equal to sine inverse x. सबसे पहले, सबसे पहली बात समझना है यहाँ पे कि इसकी Domain range क्या होने वाली है। तो अपने को इसकी Domain range पता है, वो इंटरचेंज हो जाएगी, अगर वो बदल जाएंगे तो वो इसकी Domain range हो जाएगी। समझ में आ रही बात है? जैसे यहां पे इनपुट आ रहे हैं angle minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में, यहां पे वही आउटपुट होने वाला है। यहां पे आउटपुट माइनस वन से वन के बीच में है। अब ये जो function होगा इसका इनपुट माइनस वन से वन के बीच में होने वाला है। समझना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इस function का इनपुट माइनस वन से वन के बीच में हो गया और इसका output minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में हो चुका है। हाँ जी, इनपुट आउटपुट बदल गया। अब इसके लिए इनपुट माइनस वन से वन है और ये जो आउटपुट एंगल्स देने वाला है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच के एंगल्स देगा। ठीक है, अब इसका graph प्लॉट करते हैं, है ना। Graph प्लॉट किया जाए इसका, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Graph से अपने को बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाती है। ठीक है, एक्स एक्सिस पे अब देखो इनपुट क्या है माइनस वन से वन के बीच में, तो एक्स एक्सिस पे मैंने पॉइंट मार्क कर दिए माइनस वन एंड वन। ठीक है, ये इनपुट एक्स एक्सिस पे रिप्रेजेंट करेंगे, है ना। इसके लिए देखो आउटपुट थे माइनस वन से वन, है ना, माइनस वन से वन आउटपुट थे इसके लिए। अब इसके लिए इनपुट हो जाएंगे माइनस वन से वन। इसके लिए देखो input minus pi by two से पाई बाई टू था और इसके लिए वही आउटपुट होने वाला है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में। ठीक है, क्लियर। Graph बनाया जाए इसका। तो देखो graph बनाने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये कि अपन डायरेक्टली ऑब्जर्व कर ले कि its graph is going to be symmetric about the line y is equal to x, कि जो sine x का graph होने वाला है, ये sine x का graph हो गया, Sine x के graph को अगर मैं इसकी मिरर इमेज ले लूंगा about the line, about the line y is equal to x, तो अपने पास sine inverse x का graph बना। मतलब sine inverse x का graph कुछ ऐसा बनेगा, देखो ऐसा बनेगा, मिरर इमेज लेंगे तो कुछ ऐसा जाएगा, है ना। तो sine inverse x का graph कुछ ऐसा बनने वाला है। दूसरी चीज यहां पे कि देखो वन पे आउटपुट पाई बाई टू मिलने वाला है, है ना। यहां पे sine of pi by two is equal to one, है ना। Sine of pi by two अपने पास पता है वन है, तो अब sine inverse वन क्या हो जाएगा, पाई बाई टू हो जाएगा, है ना। Pi by two is equal to sine inverse one. तो basically inverse sine inverse x में जब इनपुट वन डाल रहे हैं तो आउटपुट पाई बाई टू मिलना चाहिए, ठीक है। जीरो पे देखो हमें पता है sine of zero is equal to zero, तो zero is equal to sine inverse zero, right. Input output का गेम बदल रहा है। सुनो जरा यहाँ पे ध्यान से बात, ये वाला पॉइंट हो गया one comma pi by two, right, sorry pi by two comma one, ये वाला पॉइंट हो गया pi by two comma one, है ना। यहाँ पे x coordinate pi by two है इस पॉइंट का, y coordinate इस पॉइंट का वन है, ये वाला पॉइंट हो गया pi by two comma one. अब इसका जो इनवर्स होगा वो one comma pi by two से पास करेगा, ठीक है। ये वाला पॉइंट हो गया zero comma zero, zero comma zero का उल्टा करेंगे तो जीरो कॉमा जीरो ही मिलने वाला है। इस वाले पॉइंट के बारे में बात करोगे तो ये पॉइंट है minus pi by two comma minus one. अब इसका जो इनवर्स होगा वो हो जाएगा minus one comma minus pi by two. Basically अब मैं और इंतजार नहीं करवाता हुआ इसका graph बना देता हूं, इसका graph कुछ ऐसा जाएगा। This is the graph of sine inverse x. ये graph है sine x का, ये graph हो जाएगा sine inverse x का, ठीक है। This is the graph of y is equal to sine inverse of x. बहुत इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। ये अपने पास graph आ चुका है sine inverse x का, ध्यान से देख लो, अच्छे से लिख लो। अब इन दोनों graph को एक ही पेज पे देखते हैं, ठीक है। इन दोनों graph को एक ही पेज पे देखा जाए तो ये मैंने बनाया है कि ये दोनों graph एक ही पेज पे, देखो ये sine x का graph हो गया, ये graph देखोगे तो this is the graph of sine x from minus pi by two to pi by two, and this is the graph of sine inverse x. ये वाला जो graph देख रहे हो रेड है या कौन सा कलर है, ये पिंक है, चलो <laughs> रेड पिंक में बड़ा कंफ्यूजन रहता है, हाँ तो चलो ये पिंक कलर है। तो ये वाला जो graph देख रहे हो ये arc sine x, arc sine x का मतलब क्या हो गया, sine inverse x हो गया, है ना। आर्क sine x ही sine inverse x है। लिखने का और तरीका है ये, sine inverse x को आर्क sine x से भी लिख सकते हैं। अगर आप साइंटिफिक कैलकुलेटर देखोगे तो वहां पे यही वर्ड देखने को मिलेगा, आर्क sine x देखने को मिलेगा, क्लियर, ठीक है। तो इस तरीके से इंटरचेंज हो जा रहे हैं, ऐसा इसका graph बनने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले कमेंट्स में अब ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, ठीक है, ये सारे के सारे कमेंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो पहली तो बात कि sine inverse x is defined from is defined from यहां पे जो x की वैल्यू होगी वो माइनस वन टू वन होगी, एंड जो इसकी range आने वाली है, जो एंगल्स आने वाले हैं वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच के एंगल्स आने वाले हैं, ठीक है। Sine inverse x is defined from minus one to one to minus pi by two to pi by two, जो कि यहाँ पे आप अच्छे से देख सकते हो, ठीक है, क्लियर। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि sine inverse x is monotonical increasing in its domain. अपनी Domain में पूरा इंक्रीजिंग graph है, है ना। ये देखो हर जगह इंक्रीज ही हो रहा है ये graph, और किसी भी पॉइंट पे स्लोप देख लोगे ना, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का कैसे पता लगाया जाता है, स्लोप से पता लगा लिया जाता है कि मैंने एक पॉइंट लिया, उस पॉइंट पे tangent खींची और अगर ये tangent एक्यूट angle बना रही है तो मतलब ये इंक्रीजिंग है, ठीक है। और नहीं तो सिंपल सी बात है इंक्रीजिंग की कि देखो जैसे जैसे इनपुट बढ़ाओगे वैसे वैसे आउटपुट बढ़ता चला जा रहा है। ज-, जैसे कि जब इनपुट माइनस वन है तो output minus pi by two है, और जैसे जैसे इनपुट बढ़ाया अपन राइट में गए तो graph ऊपर जाता जा रहा है, है ना। अपन राइट चलते जा रहे हैं, graph ऊपर जाता जा रहा है। तो जब x इंक्रीज हो रहा है y भी इंक्रीज हो रहा है, तो इसलिए अपन बोल सकते हैं कि ये जो फंक्शन है that is an increasing function, ये एक इंक्रीजिंग फंक्शन है। मतलब इसमें अगर इनपुट बढ़ाओगे तो आउटपुट भी बढ़ेगा, इनपुट बढ़ाओगे तो आउटपुट भी बढ़ेगा। तो sine inverse x is monotonical increasing. Monotonical मतलब कि हमेशा ही इंक्रीज हो रहा है। मोनोटोनिक वर्ड के साथ आप आगे जाके और कंफर्टेबल हो जाओगे जब अपन आगे जाके डेरिवेटिव्स में पढ़ेंगे monotonic increasing, monotonic decreasing. But यहाँ पे सिंपल सी बात यह है कि ये ऑलवेज इंक्रीजिंग है, इसलिए इसको मोनोटोनिक इंक्रीजिंग बोला जाता है, ठीक है। अब ये सवालों में क्या यूज आएगा ना इसका, इंक्रीजिंग से अपन क्या समझे, इंक्रीजिंग से अपन ये समझे कि अगर मैं sine inverse x one को अगर मैं ग्रेटर बता रहा हूं sine inverse x to से, ठीक है, अगर sine inverse x one sine inverse x two से ग्रेटर है तो एक्स वन भी एक्स टू से ग्रेटर है, है ना, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है, if sine inverse of x1 is greater than sine inverse of x2 then x1 is also greater than x2, क्योंकि इनपुट बढ़ाओगे तो आउटपुट भी बढ़ रहा है। यही इंक्रीजिंग फंक्शन की पहचान है, यही उसकी बेसिक डेफिनेशन है। इंक्रीजिंग फंक्शन कौन सा फंक्शन होता है जिसके अंदर अगर इनपुट बढ़ा रहे हैं आउटपुट बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है, डे बाय डे इंप्रूव होता चला जा रहा है, है ना। तो sine inverse x one is greater than sine inverse x two, it implies that x one is also greater than x two. And यही इंफॉर्मेशन को अपन यूज कर लेते हैं कई बार इनइक्वालिटी के क्वेश्चंस बनाने में, कि sine इनवर्स के टर्म्स में अगर इनइक्वालिटी के क्वेश्चन बनाने हैं तो वहां पे ये कॉन्सेप्ट काम आएगा। It is a bounded function. Bounded function मतलब इसकी जो range है वो लिमिटेड है, बाउंडेड है इसकी range. ये जो एंगल्स दे रहा है ना, इसकी जो range आ रही है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में, that is bounded, minimum and maximum value fixed है। तो that is what we mean by bounded function. It is an odd function which is a very very important point.
ऑड फंक्शन मतलब ऐसा नहीं कि अजीब फंक्शन, ठीक है, ऑड से ये तो मतलब नहीं समझते ना। ऑड फंक्शन का मतलब ये हुआ कि अगर अपन ने x को माइनस एक्स से रिप्लेस किया, ठीक है, ये थर्ड पॉइंट इधर समझो कि sine inverse of minus x is equal to minus sine inverse x, this is what we mean by odd function. कि f of minus x is equal to minus f x, f of minus x is equal to minus f x, ठीक है, this is what we mean by odd function, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल कि अगर मैं आपसे वैल्यू पूछूं sine inverse one by root two, तो कौन सा एंगल मिल रहा है? तो graph से पहचानो जरा कि जब अपन ने इनपुट डाला है वन बाई रूट टू, ठीक है, वन बाई रूट टू यहां कहीं मिलेगा, तो आउटपुट जो एंगल मिलने वाला है वो कुछ पाई बाई फोर एंगल मिलेगा, राइट। इनपुट अगर वन बाई रूट टू डाल रहे हैं तो output angle pi by four मिल रहा है, और इनपुट अगर minus one by root two डाल रहा हूं मैं, sine inverse of minus one by root two, तो output minus pi by four मिल जाएगा, ठीक है। Sine inverse of one by root two is plus pi by four, sine inverse of minus one by root two is equal to minus pi by four, sine inverse of one is equal to pi by two, sine inverse of minus one is equal to minus pi by two, है ना। इट इज अपीरियोडिक, पीरियोडिक तो नहीं है, रिपीटेटिव नहीं है फंक्शन, कंटिन्यूस फंक्शन है, ठीक है। चलिए अब इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे फिर से बात कर लेते हैं। क्या समझे अपन, क्या समझे? अगर मैं आपसे पूछूं वैल्यू कि sine inverse of root three by two की वैल्यू बताओ, sine inverse of root three by two की वैल्यू बताओ, तो एक एंगल आएगा। आप वो एंगल सोचोगे कि sine of theta root three by two हो, है ना। आप ये सोचो कि sine theta is equal to root three by two, कौन से एंगल के लिए sine of theta root three by two हो जाता है, तो एंगल आप सोच लोगे पाई बाई थ्री, है ना। और जो एंगल आएगा वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में ही आना चाहिए। माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू मतलब या तो फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल बताओगे या फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल बताओगे। तो sine theta is equal to root three by two positive value है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगी, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पाई बाई थ्री आएगी, ठीक है। तो sine theta is equal to root three by two, तो थीटा यहाँ पे एंगल पाई बाई थ्री है, sine of pi by three root three by two, hence sine inverse root three by two is equal to pi by three, okay. अगर मैं आपसे वैल्यू पूछूं sine inverse of minus root three by two, इसकी वैल्यू बताओ, तो अब आप फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल देखोगे, है ना, कि फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल बताओ जहां पे sine of theta minus root three by two हो जाता है, तो ऐसा कौन सा फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल है, तो वो है minus pi by three. Minus pi by three पे, है ना, देख सकते हैं अपन sine of minus pi by three is equal to minus root three by two. तो इनवर्स फंक्शंस क्या दे रहे हैं, एंगल्स दे रहे हैं, सारे के सारे एंगल्स दे रहे हैं। जैसे साइन इनवर्स ऑफ वन, तो वो एक एंगल मिलेगा, वो एंगल मिल रहा है pi by two, because we know that sine of pi by two is one, sine inverse of one will be equal to pi by two, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं sine inverse of minus one, तो हो जाएगा वो minus pi by two, okay, clear.
अब देखो इंपॉर्टेंट बात है, अगर मैं आपसे वैल्यू पूछूं कि बताओ sine inverse ऑफ 2 की वैल्यू बताओ, तो sine inverse ऑफ 2 एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि sine inverse x में इनपुट माइनस वन से वन के बीच में जाना चाहिए। sine inverse of something लिखा हुआ है ना, तो वो समथिंग माइनस वन से वन के बीच का नंबर होना चाहिए, क्योंकि डिफाइंड ही ये माइनस वन से वन के बीच में है और output angles minus pi by two से पाई बाय टू के बीच में जाते हैं। तो ये इनपुट ही गलत रख दिया, ये ऐसा इनपुट रख दिया जिसके लिए कोई एंगल मिल ही नहीं पाएगा, है ना। We know that sine theta is never equal to 2, तो sine inverse 2 के लिए अपन बोलेंगे नॉट डिफाइंड, नॉट डिफाइंड, ठीक है, ये डिफाइंड नहीं होगा गाइस, है ना। कई बार ऐसे कंफ्यूज कर दिया जाता है कि आपसे वैल्यू पूछ ली जाए sine inverse of pi by two की वैल्यू, ठीक है, तो बच्चे यहाँ पे सोचते हैं अच्छा sine inverse of pi by two ये 1 हो जाएगा सर, बट ये 1 नहीं होगा क्योंकि पाई बाई टू फिर से 1 से बड़ा नंबर है, है ना। पाई बाई टू की अगर वैल्यू देखें अपन तो पाई बाई टू की approximate value 3.14 divided by 2 which is 1.57 something है ना, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। और हमें पता है कि sine inverse x में x can not be, है ना, in sine inverse x, sine inverse x is defined, defined only when, only when x belongs to minus one to one. Sine inverse x तभी डिफाइंड है जब यहाँ पे अपन माइनस वन से वन के बीच का ही एंगल रख रहे हैं, तभी वो डिफाइंड होगा। तो पाई बाई टू जो हो गया वो 1 से बड़ा एंगल हो जाएगा, तो अगेन नॉट डिफाइंड, है ना, नॉनसेंस चीज हो चुकी है, नॉनसेंस, ठीक है, it does not make sense. Calculator से पूछोगे वो भी आपको बोल देगा नॉनसेंस, ठीक है, क्लियर है। तो इसलिए इन बातों पे ध्यान रखा जाए। वहीं पे अगर मैं आपसे sine inverse of pi by four की वैल्यू पूछूं तो क्या ये डिफाइंड होगा, क्या क्या ये डिफाइंड होगा sine inverse of pi by four? अब पाई बाई फोर वन से छोटा नंबर है, डिफाइंड तो होगा ही है, है ना, इसमें डेफिनेशन में कोई टेंशन वाली बात नहीं है, इट इज डिफाइंड, ठीक है, इट इज डिफाइंड, है ना, क्योंकि 1 से छोटा नंबर है pi by four, pi by four is less than 1, तो ये डिफाइंड तो है, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बट जो एंगल है वो नहीं हमें पता, ठीक है, it is defined but we don't know the angle. Calculator से पूछो तो कैलकुलेटर बता देगा कि भैया कौन सा एंगल पे sine theta is equal to pi by four हो जाए। कोई तो एंगल होगा ना थीटा जिसके लिए sine theta pi by four हो जाए, क्योंकि sine theta minus one से वन के बीच की हर वैल्यू अचीव करता है, अलग अलग एंगल्स के लिए sine theta minus one से वन के बीच की हर वैल्यू अचीव कर ही रहा है, तो कोई ना कोई तो होगा ही ऐसा एंगल जहां पे sine theta pi by four हो जाए। तो sine inverse pi by four है वो इट इज डिफाइंड, है ना, डिफाइंड तो है ही है, बट हमें एंगल नहीं पता, वो थीटा नहीं पता। क्लियर इतनी बात है? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब बात करी जाएगी कॉस इनवर्स एक्स की, cos x and cos inverse x के बारे में अब हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले f x is equal to cos x के बारे में बात करते हैं। F x is equal to cos x, अगर ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बीच में बात करी जाए तो इसका graph हमें पता है, इसका graph कुछ इस प्रकार से आता है। देखो ऐसा graph बनता है कॉस एक्स का, राइट। अगर ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बारे में बात करें, जीरो पे इसकी वैल्यू वन होती है, पाई बाई टू पे जीरो होता है, फिर अगली बार थ्री पाई बाई टू पे जीरो हो जाएगा, पाई के ऊपर इसकी वैल्यू माइनस वन है, ठीक है, जीरो पे इसकी वैल्यू प्लस वन है। तो जीरो से पाई के बीच में कुछ इस तरीके से डिफाइंड है, ये वाला point minus pi by two हो गया। तो फिर से बात चली कि अभी तो इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, अभी तो इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, अब इसको इसकी डेफिनेशन बदलनी पड़ेगी। ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बीच में तो इनवर्स एग्जिस्ट करेगा नहीं, क्योंकि पीरियोडिक फंक्शन है, क्योंकि रिपीटेटिव फंक्शन है, तो तो इनवर्स एग्जिस्ट कर नहीं सकता। तो इसकी फिर से है ना पर काटने पड़ेंगे, ठीक है, इसको डिफाइन इस तरीके से करना पड़ेगा कि वन वन एंड ऑन टू बन जाए। तो अगर मैं साइन एक्स वाला ही सेम आइडिया लगाऊं कि इसको भी अगर माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में डिफाइन कर दिया, मतलब इतना ही डिफाइन किया है, तो क्या अभी वन वन बना क्या? अभी भी तो वन वन नहीं बना ना। अगर माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में डिफाइन करूंगा तो भी वन वन बना नहीं, मैनी वन बन रहा है, हॉरिजॉन्टल लाइन इसको एक से ज्यादा जगह पे कट कर रही है, तो ये काम चला नहीं। तो इसको जो डिफाइन किया गया है ना, इसको डिफाइन कहां से कहां तक किया गया, जीरो से पाई के बीच में, जीरो से पाई के बीच में इसको डिफाइन किया गया है, है ना, जीरो से पाई के बीच में। तो मतलब सिर्फ इतना सा ही graph अपन लोग उठा रहे हैं, ठीक है, इतना सा ही graph यहाँ पे उठाया जा रहा है। हाँ जी गाइस, बस इसके बीच में डिफाइन किया गया है इसको जीरो से पाई के बीच में। तो इसकी डेफिनेशन हम लोग बदल देंगे। अब इसकी डेफिनेशन होगी it is defined from zero to pi, minus pi by two से पाई बाई टू नहीं, साइन एक्स को डिफाइन किया था माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब जो कॉस एक्स को अपन लोग डिफाइन कर रहे हैं, इसकी डेफिनेशन जो बदल रहे हैं वो डिफाइंड है function f is defined from zero to pi. अब ये जो इनपुट है ना, सिर्फ जीरो से पाई के बीच का इनपुट रख रहे हैं, और जीरो से पाई के बीच का इनपुट डाला तो माइनस वन से वन के बीच का आउटपुट मिल रहा है। आउटपुट देखना होता है तो वाई एक्सिस पे देखो, इनपुट देखना होता है तो एक्स एक्सिस पे देखो, ठीक है। तो यहाँ पे जो आउटपुट है वो माइनस वन से वन के बीच का। तो f x is equal to cos x, Cos x is defined from 0 to pi and the output is from minus one to 1. अब इसका इनवर्स के बारे में बात करते हैं, fx is equal to cos inverse x, कि अब इसका इनवर्स एग्जिस्ट कर जाएगा, है ना। पहले Domain कर्टेल करी, पहले Domain काटी, अब इसका इनवर्स एग्जिस्ट करा रहे हैं। तो सबसे पहले Domain एंड range लिख देना कि ये फंक्शन कहां से कहां तक डिफाइंड है, ठीक है। Fx is equal to cos inverse x. Now this function is defined from, अब देखो क्या हो जाएगा ना गाइस कि इनपुट आउटपुट फिर से बदल जाएगा, फिर से बदल देते हैं ये। तो अब माइनस वन से वन के बीच में तो इनपुट रखेंगे और आउटपुट रख रहे हैं जीरो से पाई के बीच में। Sine इनवर्स एक्स में देखो याद करो क्या हो रहा था, sine इनवर्स एक्स में भी माइनस वन से वन के बीच में तो इनपुट रखे जा रहे थे और आउटपुट आ रहा था माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच के एंगल्स। अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि इसका जो इनपुट है वो तो सेम माइनस वन से वन के बीच में है, है ना, क्योंकि देखो sine x and cos x दोनों की range तो सेम ही है। Sine एक्स भी माइनस वन से वन के बीच की वैल्यूज देता है, कॉस एक्स भी माइनस वन से वन के बीच की वैल्यू देता है, तो इसलिए sine inverse x and cos inverse x की Domain सेम हो गई है, है ना। Sine इनवर्स एक्स में भी एक्स को माइनस वन से वन के बीच में रखा जा सकता है, कॉस इनवर्स एक्स में भी एक्स को माइनस वन से वन के बीच में रखा जाएगा। बस इनकी range अलग हो चुकी है कि कॉस इनवर्स एक्स जो होगा वो अब जीरो से पाई के बीच के एंगल्स देता है, sine inverse x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच के एंगल्स देता है। तो चलिए इसका graph बनाया जाए, ठीक है। हाँ जी, तो एक्स एक्सिस पे मैं मार्क करने वाला हूं माइनस वन से वन, ठीक है, क्योंकि इनपुट जा रहे हैं माइनस वन से वन के बीच में, तो एक्स एक्सिस पे minus one and one mark कर दिया मैंने, ठीक है, minus one and one mark कर दिया, ओके। ये देखो कॉस एक्स का graph, अपने को कॉस इनवर्स एक्स का graph बनाना है। फिर से सोचो x coordinate y coordinate interchange हो चुके हैं, ठीक है। ये वाला पॉइंट क्या था, ये वाला पॉइंट था जीरो कॉमा वन, है ना, इस वाले पॉइंट के बारे में जीरो कॉमा वन। ये graph अगर जीरो कॉमा वन से पास कर रहा है तो ये graph कहां से पास करेगा? अगर ये जीरो कॉमा वन से पास कर रहा है तो ये वाला graph वन कॉमा जीरो से पास करता हुआ दिखाई देगा। देखो ये जीरो कॉमा वन से पास कर रहा है तो ये वाला graph वन कॉमा जीरो से पास करते हुए दिखाई देगा। ये बात क्लियर। फिर देखो ये पॉइंट क्या हो चुका है, ये पॉइंट है pi by two comma zero, है ना, ये वाला पॉइंट है pi by two comma zero. तो अगर ये pi by two comma zero से पास कर रहा है तो ये वाला graph zero comma pi by two से पास करेगा, है ना, zero comma pi by two से। तो ये वाला पॉइंट हो गया zero comma pi by two, ठीक है। देखो एक्स एक्सिस पे माइनस वन से वन की वैल्यू और वाई एक्सिस पे जीरो से पाई की वैल्यूज अपन रखेंगे। देखो आउटपुट जो है वो जीरो से पाई के बीच में है, ठीक है। तो इसका graph कहां कहां से पास कर रहा है, जीरो कॉमा वन, तो ये वन कॉमा जीरो से पास करता हुआ दिखाई देगा। ये pi by two comma zero से पास कर रहा है तो ये zero comma pi by two से पास करेगा। और ये वाला पॉइंट देखो तो ये पॉइंट कौन सा है, ये पॉइंट है पाई कॉमा जीरो, यहाँ पे x coordinate pi, pi comma minus one, है ना, ये वाला पॉइंट हो गया पाई कॉमा माइनस वन। यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट पाई है, वाई कोऑर्डिनेट माइनस वन है, तो ये माइनस वन कॉमा पाई से पास करता हुआ दिखाई देगा। तो तीन पॉइंट्स मेरे को एक्सक्लूसिव मिल गए हैं कि कॉस इनवर्स एक्स यहाँ यहाँ से पास करेगा। फिर से सुनना जरा कि देखो पाई के ऊपर कॉस माइनस वन वैल्यू दे देता है ना, cos of pi is equal to minus one, तो cos inverse minus one pi के इक्वल होगा, है ना। ऐसा सा इसका graph होने वाला है, देखो this will be the graph of y is equal to cos inverse x, है ना। ऐसा cos inverse x का graph होने वाला है। इसकी जो range है वो जीरो से पाई के बीच में है और इसके जो इनपुट है वो माइनस वन से वन के बीच में है, ठीक है। क्लियर है इतनी बात है कि range अपने को जीरो से पाई के बीच में मिलने वाली है, इनपुट माइनस वन से वन के बीच के मिलने वाले हैं अपने को। ओके, क्लियर क्लियर, ठीक है। तो कुछ बेसिक बातें कर लेते हैं यहाँ पे। हमें पता है कि अगर आपसे वैल्यू पूछी जाए कि cos inverse of minus one की वैल्यू क्या है तो एक angle मिलेगा। अब ऐसा सोचो कौन से angle पे cos माइनस वन हो जाता है, तो बच्चे बच्चे को पता है कि cos of pi minus one होता है, तो इधर pi is equal to cos inverse of minus one हो जाएगा। तो cos inverse of minus one क्या angle मिल रहा है, पाई angle मिल रहा है। Cos inverse of minus one, the angle is pi, ठीक है। अगर आपसे वैल्यू पूछी जाए cos inverse of one by two, तो अभी एक फर्स्ट क्वाड्रेंट का angle मिलेगा जीरो से पाई बाई टू के बीच में, कि जीरो से पाई बाई टू के बीच में सोचो cos theta one by two कब होता है, पाई बाई थ्री पे होता है, right. Cos of pi by three is equal to one by two, तो cos inverse of one by two किसके इक्वल हो गया, पाई बाई थ्री के इक्वल हो गया। Cos inverse of one by two is equal to pi by three, ठीक है। अब अगर मैं आपसे वैल्यू पूछूं कि cos inverse of minus one by two की वैल्यू क्या है, ठीक है, cos inverse of minus one by two की वैल्यू क्या होने वाली है, cos inverse of one by two की value pi by three first quadrant का, cos inverse of minus one by two की value minus pi by three नहीं होगी, क्योंकि cos जो भी वैल्यूज देने वाला है वो माइनस वन से वन है ना, जो भी एंगल्स देने वाला है वो जीरो से पाई के बीच के एंगल्स देगा, तो जीरो से पाई के बीच का अपने को कोई angle मिलने वाला है, है ना। और अगर cos inverse of minus one by two के बारे में बात करूं तो एक सेकेंड क्वाड्रेंट का अपने को angle मिलेगा, ठीक है। फिर से यहाँ पे graph में बना देता हूं, ये graph आप अच्छे से याद रखोगे गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग कि ये graph अपने को याद रहे और धीरे धीरे याद हो जाएगा। इसका graph कुछ ऐसा बनता है, this is the graph of cos inverse x, है ना, फर्स्ट से, ठीक है, बना देना कुछ, ठीक है। तो इस टाइप का इसका graph बनने वाला है। ये पॉइंट हो गया जीरो, और वाई एक्सिस पे ध्यान रखना, वाई एक्सिस पे वैल्यूज रहेगी जीरो से पाई के बीच की, और एक्स एक्सिस पे वैल्यूज रहेगी माइनस वन से वन के बीच की।
ठीक है, graph याद रहेगा इसका, एक्स एक्सिस पे वैल्यूज माइनस वन से वन, वाई एक्सिस पे वैल्यूज जीरो से पाई के बीच की वैल्यूज वाई एक्सिस पे मिलने वाली है। ठीक है, ये ऐसा कुछ graph रहेगा, है ना। अब वन बाई टू अगर मैं इनपुट पुट करता हूं, देखो अगर आपने इनपुट वन बाई टू डाला तो आउटपुट देखो पाई बाई टू से छोटा ही मिलेगा ना। आउटपुट जो दिख रहा है वो जीरो से पाई बाई टू के बीच का आउटपुट दिख रहा है ना, जीरो से पाई बाई टू का बीच का आउटपुट, जो कि एग्जैक्टली है पाई बाई थ्री। हमें पता है cos inverse one by two की वैल्यू पाई बाई थ्री होती है। ओके, बट अगर आप इनपुट माइनस वन बाई टू डालो कि माइनस वन बाई टू पे कौन सा angle मिलेगा, तो माइनस वन बाई टू पे ये सेकेंड क्वाड्रेंट का angle मिलेगा, राइट। पाई बाई टू से बड़ा angle मिल रहा है, पाई बाई टू से ऊपर है, पाई से नीचे है, मतलब पाई बाई टू से पाई के बीच का angle मिल रहा है। अगर अपन ने नेगेटिव इनपुट रखे हैं कॉस इनवर्स के अंदर, कॉस इनवर्स में नेगेटिव इनपुट रखे हैं तो आउटपुट जो मिल रहे हैं वो देखो आप पाई बाई टू से पाई के बीच के आउटपुट मिल रहे हैं, पाई बाई टू से बड़े आउटपुट मिल रहे हैं। तो कॉस के अंदर, कॉस इनवर्स के अंदर अगर अपन नेगेटिव इनपुट रखेंगे तो जो आउटपुट मिलेगा वो सेकंड क्वाड्रेंट का मिलेगा, एंड जो कि एग्जैक्टली होने वाला है pi minus pi by three. ठीक है, जो कि एग्जैक्टली होगा pi minus pi by three. कि cos inverse minus one by two, इसकी value pi minus pi by three मतलब टू पाई बाई थ्री के इक्वल होने वाली है, है ना। ऐसा समझो, ऐसा समझो कि cos theta minus one by two हमें सेकेंड क्वाड्रेंट का angle थीटा ऐसा सोचना है जहां पे कॉस थीटा की value minus one by two हो जाए। सेकेंड क्वाड्रेंट का angle सोचना है जिसके लिए cos theta minus one by two हो जाए। तो हमें पता है कि cos of pi minus theta is equal to minus cos theta, तो ये जो angle होगा वो pi minus pi by three angle होने वाला है, क्योंकि देखो cos of pi minus pi by three is equal to minus cos pi by three, तो ये आ गया pi minus pi by three which is equal to two pi by three. ठीक है, तो इधर से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आप लोग नोट करने वाले हो, चलो एक ही पेज पे मैं आपको नोट करवाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देखो दोनों graph बना रखे हैं, ये cos x का graph हो गया ताकि आपको ये दिखाई दे जाए कि देखो सिमेट्रिक है, ये cos x, ये cos inverse x का graph हो गया, this is the graph of cos inverse x, है ना, जिसको कि r cos x के नाम से भी जानते हैं। Okay, and this is the graph of cos x, ये cos x का graph है। तो याद करो cos x के graph को हमने काटा था किसके बीच में, जीरो से पाई के बीच में cos x के graph को काटा था, और cos inverse x output zero से पाई के बीच में दे रहा है अब। तो these two graph are symmetric, these two graph are symmetric about the line y is equal to x. ठीक है, तो एकदम सिमेट्रिक है। तो cos inverse x is monotonic decreasing in its domain, decreasing function है cos inverse x। ठीक है, देख सकते हैं डिक्रीज होता जा रहा है। यहाँ पे अगर अलग से आप इसका graph देखोगे तो ये cos inverse x का graph है, राइट।
This is the graph of cos inverse x. तो जैसे जैसे x बढ़ रहा है y की वैल्यूज कम होती चली जा रही है, है ना। जैसे जैसे अपन राइट में जा रहे हैं graph नीचे जाता जा रहा है ना, प्राइस घटता जा रहा है graph का, नीचे जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए इसको डिक्रीजिंग फंक्शन बोला जाएगा, क्योंकि इसके अंदर अगर अपन x इंक्रीज कर रहे हैं तो y की वैल्यू डिक्रीज होती जा रही है, तो इसको इसलिए इसको डिक्रीजिंग फंक्शन बोला जाता है, ठीक है। तो ये फंक्शन कैसा हो गया, डिक्रीजिंग फंक्शन हो गया, पहली बात ये, ठीक है। It is bounded function. Bounded क्यों? क्योंकि ये भी जीरो से पाई के बीच की वैल्यूज दे रहा है, है ना। इसको फोकस करो, ये graph है कॉस इनवर्स एक्स का, तो ये जीरो से पाई के बीच की वैल्यूज दे रहा है, तो बाउंडेड फंक्शन हो गया। इट इज अपीरियोडिक, मतलब रिपीटेटिव नहीं है। It is neither even nor odd. ये जो फंक्शन है ना कॉस इनवर्स एक्स, ना ही इवन फंक्शन है ना ही ऑड फंक्शन है। याद दिला देता हूं इवन फंक्शन क्या होता है। इवन फंक्शन ये होते हैं कि f of minus x f x के ही इक्वल हो जाए, तो ये इवन फंक्शन हो रहा है। एंड ऑड फंक्शन ये होते हैं f of minus x is equal to minus f x, तो ये ऑड फंक्शन हो गया। कॉस इनवर्स ना ही इवन की कैटेगरी में आ रहा है, ना ही कॉस इनवर्स ऑड की कैटेगरी में आ रहा है। इनफैक्ट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना कि cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse of x, है ना। Cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse x, ये रिलेशन अपन याद रखेंगे, ठीक है। कि देखो कि अगर मैं इनपुट नेगेटिव रख रहा हूं तो सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिल रहा है ना। जैसे कि आपसे वैल्यू पूछी जाए cos inverse of root three by two, तो आप एंगल बता दोगे पाई बाई सिक्स, राइट। कि cos inverse of root three by two एक एंगल आएगा और आपको पता है कि वो फर्स्ट क्वाड्रेंट का एंगल है पाई बाई सिक्स, क्योंकि कॉस पाई बाई सिक्स की value root three by two होती है। अगर मैंने आपसे वैल्यू पूछी कि बताओ cos inverse of minus root three by two की वैल्यू क्या है, ठीक है, ये बहुत बेसिक्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने को पता होना चाहिए कि क्या वैल्यू आने वाली है cos inverse of minus root three by two. तो ये जो एंगल आएगा वो सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल आएगा, है ना, फोर्थ का एंगल नहीं आएगा, क्योंकि ये range जो है वो जीरो से पाई के बीच की range देने वाला है। कॉस इनवर्स एक्स जो है वो एंगल जीरो से पाई के बीच के देंगे। तो अब अपने को सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिलेगा और सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल क्या मिलेगा, पाई माइनस थीटा, है ना। अगर cos theta root three by two, जैसे cos pi by six root three by two है, तो cos inverse minus root three by two की value pi minus pi by six होने वाली है, मतलब फाइव पाई बाई सिक्स होने वाली है। तो वही मैंने चीज आपको लिखवाई है कि cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse x, ठीक है। अगर cos inverse x की वैल्यू पाई बाई सिक्स है, cos inverse of minus x की value pi minus pi by six, second quadrant का एंगल मिलेगा। Okay, it is a continuous function, yes it is continuous, है ना। तो इस पॉइंट को अपन अच्छे से नोट कर लेंगे। Cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse x, this is neither even nor odd function, है ना, नीनो फंक्शन बोलेंगे अपन इसको, कि ना ही ये इवन की कैटेगरी में आया फंक्शन, ना ही ये ऑड की कैटेगरी में आया फंक्शन। तो आई होप इतनी बातें आप सबको क्लियर है, ठीक है। तो अभी तक की बातें समराइज कर लेते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा है? अभी तक हमने दो चीजों के बारे में पढ़ा है, sine inverse x, f x is equal to sine inverse x के बारे में पढ़ा है, जिसके बारे में हमें यह समझ में आया कि यहाँ पे जो इनपुट होने वाला है x माइनस वन से वन के बीच में होगा, ठीक है। It is defined from minus one to one to minus pi by two to pi by two, इसके बीच में ये डिफाइंड होता है फंक्शन, ठीक है। माइनस वन से वन के बीच में इसका इनपुट रहने वाला है और ये जो आउटपुट एंगल्स देगा वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच के एंगल्स देगा। और इसका graph कुछ इस प्रकार से रहता है कि ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, एक्स के ऊपर देखो graph बार बार ना खुद से बना लेना, एक दो बार खुद से बना लोगे तो हमेशा याद रह जाएगा कि एक्स एक्सिस पे माइनस वन से वन के बीच की वैल्यूज प्लॉट कर रहा हूँ, वाई एक्सिस पे माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच की वैल्यूज प्लॉट कर रहा हूँ, और बस यहां से यहां तक कनेक्ट कर दे रहे हैं अपन, ठीक है। ऐसा इसका graph रहेगा। This is the graph of f x is equal to sine inverse x, जिसकी range हम लोग देख सकते हैं कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में range है और इसकी जो Domain है वो माइनस वन से वन के बीच में है। उसके अलावा अपन ने बात करी है कॉस इनवर्स एक्स के बारे में, f x is equal to cos inverse x. अब यहां पे ध्यान देने वाली बात फिर से वही है कि इसमें माइनस वन से वन के बीच में ही इनपुट रहेंगे। यहाँ पे भी x की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में ही रहती है, ये दोनों चीजें कॉमन है इन दोनों में। बट यहाँ पे अलग क्या है कि यहाँ पे जो आउटपुट है वो जीरो से पाई के बीच के आउटपुट आपको मिलते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। और इसका graph जो बनता है वो ऐसा बनेगा, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ठीक है। Graph बनाना बड़ा आसान, बस आप दो बातें ध्यान रखना। देखो पहली बात तो ये ध्यान रखोगे कि एक्स एक्सिस पे minus one and one mark कर देना, ठीक है। देखो graph जब भी बनाना होता है कॉस इनवर्स एक्स या sine इनवर्स एक्स का, एक्स एक्सिस पे माइनस वन से वन मार्क कर देना, ठीक है। और यहाँ पे वाई एक्सिस पे जीरो से पाई मार्क होगा, है ना, जीरो से पाई मार्क होगा वाई एक्सिस पे। यहाँ पे देखो वाई एक्सिस पे माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, बट ये जो आउटपुट दे रहा है वो जीरो से पाई के बीच का आउटपुट दे रहा है। और इसका graph कुछ इस तरीके से रहेगा कि माइनस वन इनपुट रखोगे तो पाई आउटपुट मिल रहा है, है ना, ऐसा graph इसका रहने वाला है, ठीक है। ये पॉइंट हो गया वन कॉमा जीरो, ये पॉइंट हो गया zero comma pi by two, ये पॉइंट हो गया माइनस वन कॉमा पाई, ठीक है, ये पॉइंट हो गया one comma zero. This is the graph of sine inverse x and this is the graph of cos inverse x, ठीक है। तीन इंपॉर्टेंट वैल्यूज ध्यान रखना। जैसे sine इनवर्स के बारे में ये चीज ध्यान रखोगे कि sine इनवर्स जीरो जीरो होता है, sine inverse one pi by two होता है, sine inverse minus one minus pi by two होता है। ये तीन इंपॉर्टेंट वैल्यूज यहाँ पे ध्यान रखना। यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट वैल्यूज ये ध्यान रखोगे कि देखो कॉस इनवर्स वन जीरो के इक्वल होता है, देखो cos inverse of one is equal to zero, क्योंकि cos जीरो वन के इक्वल है ना, cos ऑफ जीरो क्या होता है, वन के इक्वल होता है, तो cos इनवर्स वन किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। देखो वन कॉमा जीरो पॉइंट है, मतलब यहाँ पे वन इनपुट रखोगे जब cos इनवर्स में x की जगह वन रखोगे तो आउटपुट क्या मिलेगा, जीरो एंगल मिलने वाला है, ठीक है, क्योंकि cos ऑफ जीरो एंगल पे आउटपुट वन मिलेगा, तो cos इनवर्स में जब एंगल जीरो रखोगे तो आउटपुट वन मिलने वाला है, ठीक है। ओके, क्लियर है इतनी बात है। अच्छा, यहाँ पे कुछ गलत बोल दिया क्या मैंने? हाँ, cos इनवर्स में अगर वन इनपुट रखोगे तो आउटपुट क्या मिलने वाला है, जीरो मिलने वाला है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि cos inverse zero, cos inverse zero pi by two के इक्वल होता है, ये पॉइंट भी अच्छे से नोट कर लो। एंड तीसरी इंपॉर्टेंट बात, cos inverse of minus one that is equal to pi, ठीक है। ये तीन इंपॉर्टेंट बात है इसके बारे में कि cos inverse of one is equal to zero, क्योंकि cos zero is equal to one, cos inverse of zero is equal to pi by two because cos pi by two is zero, है ना, क्योंकि cos of pi by two is equal to zero, so cos inverse zero is equal to pi by two, तो ये वाला पॉइंट ध्यान रहेगा। और ये वाला पॉइंट हो गया कि cos inverse minus one is equal to pi, कि जब अपन ने माइनस वन इनपुट रखा तो आउटपुट क्या मिल रहा है, पाई मिल रहा है। तो ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ये तीनों पॉइंट्स इसके बारे में ध्यान रखना cos इनवर्स के बारे में, ठीक है। ये बातें क्लियर। और आखिरी इंपॉर्टेंट बात जो हमने सीखी कि ये वाला फंक्शन तो ऑड फंक्शन है। ये कैसा फंक्शन है, odd function. Odd function, odd function का मतलब हो गया कि अगर मुझे sine inverse of minus x की वैल्यू चाहिए तो वो simply minus sine inverse x हो जाएगा, मतलब ये नेगेटिव को बाहर फेंक देगा। Sine inverse of minus x minus sine inverse x हो जाएगा, ये नेगेटिव को बाहर फेंक देगा। But cos inverse of minus x, cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse x, ठीक है, cos inverse of minus x pi minus cos inverse x के इक्वल होगा। ये नेगेटिव को बाहर नहीं फेंक पा रहा है ना, मतलब ना ही ये इवन फंक्शन हुआ ना ही ऑड फंक्शन हुआ। कॉस इनवर्स ने ना ही नेगेटिव को खाया, ठीक है, तो ना ही ये इवन फंक्शन हुआ ना ही ये ऑड फंक्शन हो गया। Cos inverse of minus x second quadrant में वैल्यू दे रहा है pi minus cos inverse x, ठीक है। बच्चे जनरली कहां कंफ्यूज कर जाते हैं ना, बच्चों को पता रहता है कि कॉस एक्स तो इवन फंक्शन है, है ना, बच्चे को पता होता है। गलती कहां होती है, गलती यहां पे हो जाती है कि सबको पता है कि cos of minus x cos x के इक्वल हो जाता है, है ना, मतलब ये सबको पता है कि cos x is even function, तो वो ये समझ जाता है कि cos inverse of minus x, cos inverse भी इवन फंक्शन है but cos inverse even function नहीं है। यहाँ पे cos inverse of minus x pi minus cos inverse x के इक्वल होता है, है ना। तो ध्यान रखना कि cos x तो इवन फंक्शन है but cos inverse x is not an even function, not an even function. In fact इसको बोलेंगे नीनो function, neither even nor odd. कि cos inverse x ना ही इवन फंक्शन है ना ही ये ऑड फंक्शन है, because the value for cos inverse minus x is equal to pi minus cos inverse x. Basically यहाँ पे क्या हो रहा है कि f of minus x की value pi minus f x के इक्वल आ रही है। तो ये जो हो गया ना ही कोई इवन की प्रॉपर्टी हुई, क्योंकि इवन फंक्शन के लिए तो f of minus x and f of x same होते हैं, ना ही ये ऑड फंक्शन की प्रॉपर्टी हुई, क्योंकि ऑड फंक्शन के लिए तो f of minus x minus f x के इक्वल आ जाता है। तो ये पॉइंट अपने को बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि भैया इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, है ना, no confusion, no confusion here, ठीक है, इधर कंफ्यूज नहीं होंगे। Cos x and cos inverse के बीच में कंफ्यूज नहीं होंगे। Cos x तो होता है even function, but cos inverse even function नहीं है, वो neither even nor odd function है, ठीक है। जबकि मैं sin x and sin inverse x के बारे में बात करूं तो दोनों ही ऑड फंक्शन है, है ना। Sin x and sin inverse x both of them are odd function. Sin x and sin inverse x both are odd function, दोनों के दोनों ऑड फंक्शन है, ठीक है। Sin x भी ऑड फंक्शन है, sin inverse x भी ऑड फंक्शन है, क्योंकि sin inverse minus x minus sin inverse x के इक्वल हो जाता है, ठीक है। तो कुछ वैल्यूज आपको ध्यान में रहनी चाहिए, जैसे अगर मैं आपसे वैल्यू पूछ रहा हूं कि cos inverse of minus one by root two की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, तो उसकी वैल्यू हो जाएगी pi minus cos inverse one by root two के इक्वल गाइस, है ना। Cos inverse of minus one by root two, cos inverse of minus x is equal to pi minus cos inverse x, मतलब ये एक सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिल रहा है, क्योंकि cos inverse one by root two की वैल्यू तो पाई बाई फोर होती है और pi minus pi by four मिल गया three pi by four, which is a second quadrant angle, second quadrant. मतलब कॉस इनवर्स के अंदर अगर अपन ने एक नेगेटिव इनपुट रखा है ना, तो अपने को एक सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिलेगा, है ना। अगर कोई नेगेटिव इनपुट रखा गया कॉस इनवर्स के अंदर तो अपने को एक सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिलता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। जैसे cos inverse of minus one, वो एक सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिलता है, पाई मिलेगा अपने को, है ना। Cos inverse of minus one is pi minus cos inverse one, और कॉस इनवर्स वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। Cos inverse one is equal to zero, ठीक है, याद रखना cos inverse one is equal to angle zero, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी पाई के इक्वल। तो cos inverse of minus one is equal to pi minus zero which is equal to pi only, ठीक है। फिर से मैं ये तीनों वैल्यूज रख रहा हूं, देखो guys, cos inverse of one की वैल्यू जीरो होती है, ठीक है, कॉस इनवर्स ऑफ जीरो की वैल्यू पाई बाई टू होती है। यहाँ पे बहुत मेजर कंफ्यूजन रहता है बच्चों को, गलत दे देते हैं कई बार answer, cos inverse one pi by two बोल देते हैं, कॉस इनवर्स जीरो जीरो बोल देते हैं, तो ये गलतियां बहुत करते हैं बच्चे, तो ध्यान रखना कॉस इनवर्स जीरो क्या होती है, पाई बाई टू होती है, because cos of pi by two is equal to zero, and cos inverse minus one, cos inverse minus one pi के इक्वल होता है। ये तीन पॉइंट्स तो अच्छे से अपने को अच्छे से याद रहने चाहिए ना, ये तीन पॉइंट स्टार मार्क कर दिया जाए इसके ऊपर, ठीक है, है ना, ध्यान रखना ये तीन पॉइंट्स बहुत अच्छे से अपने को ध्यान देना चाहिए। क्लियर है इतनी बातें? ओके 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 ओके, ठीक है। बट sine इनवर्स के बारे में तो समझ ही रहे हो ना, जैसे sine inverse of minus one by two की वैल्यू पूछ लूं तो क्योंकि ये ऑड फंक्शन है, sine इनवर्स ऑड फंक्शन है, तो वो minus sine inverse one by two के इक्वल हो जाएगा, और minus sine inverse one by two मतलब माइनस पाई बाई सिक्स के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि sine inverse one by two is pi by six. तो sine inverse minus pi by two, sine inverse minus one by two एक फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल दिया इसने, फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। मतलब sine इनवर्स के अंदर कुछ नेगेटिव इनपुट आ गया ना, sine इनवर्स में अगर नेगेटिव इनपुट आया है, जैसे माइनस वन से जीरो का इनपुट आया है, तो अपने को फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल मिलेगा। कॉस इनवर्स के अंदर कुछ नेगेटिव इनपुट आया है, और नेगेटिव का मतलब कि माइनस वन से जीरो का इनपुट आया है, तो आउटपुट अपने को सेकंड क्वाड्रेंट में मिल रहा है। ये मोटी मोटी बातें हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके ऊपर कई बार Domain के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि Domain बड़ा ही इंपॉर्टेंट है कि sine इनवर्स एक्स के बारे में तो बच्चे बच्चे को पता है कि f x is equal to sine inverse x कब डिफाइंड है, ठीक है। फाइंड Domain, अगर मैंने पहला सवाल दिया f x is equal to sine inverse of x minus three, ठीक है, और मैंने इसकी Domain पूछी है, Domain मतलब कि वैल्यूज ऑफ एक्स की, एक्स की क्या वैल्यूज अपन रख सकते हैं। तो sine इनवर्स के अंदर जो भी इनपुट जा रहा है, जैसे यहाँ पे x माइनस थ्री इनपुट जा रहा है, ये माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए, ये माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। अब थ्री ऐड कर दोगे, थ्री ऐड करोगे तो वन में थ्री ऐड किया तो फोर बन जाएगा, माइनस वन में थ्री ऐड करोगे तो टू बन जाएगा, मतलब x टू से फोर होना चाहिए, ये इसकी Domain हो गई, है ना। X minus three should be between minus one to one, और इधर से इधर तक पहुंचने के लिए मैंने थ्री को ऐड कर दिया, थ्री ऐड कर देंगे तो x माइनस थ्री में थ्री ऐड किया तो x बन गया, वन में थ्री ऐड किया तो फोर, माइनस वन में थ्री ऐड कर दिया तो टू बन गया, ठीक है। वैसे ही अगर cos inverse of x minus three की भी Domain पूछी जाए ठीक है, f x is equal to cos inverse of x minus three. इसकी भी मैं Domain पूछूं तो सेम यही कंडीशन तो यहां पे भी लगने वाली है कि कॉस इनवर्स के अंदर भी कुछ भी मसाला जाएगा x माइनस थ्री वो माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर थ्री ऐड करोगे, है ना, थ्री ऐड करती x belongs to minus two to four, तो सेम आंसर इसके लिए भी आ गया, है ना। sine इनवर्स के अंदर जो इनपुट जा सकते हैं वही इनपुट कॉस इनवर्स के अंदर जा सकते हैं, बस फर्क इनके आउटपुट में आ जाता है, फर्क इनके आउटपुट में आ जाएगा, है ना, इनका आउटपुट बदल जाता है। तो Domain एंड range के कुछ अच्छे सवाल करते हैं, ठीक है। तो पहला सवाल, find domain and range of, ठीक है, first part f x is equal to sine inverse, sine inverse of greatest integer of x. इस बार मैंने sine इनवर्स के अंदर क्या इनपुट रखा है, greatest integer of x input रख दिया है। Sine inverse of greatest integer of x, इसकी Domain एंड range आपको बतानी है, ठीक है। तो समझो जरा कि ये जो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है कुछ इंटीग्रल इनपुट देने वाला है, मतलब sine इनवर्स के अंदर जो इनपुट जा रहा है एक्स की चाहे कोई भी रियल वैल्यू रखो, sine इनवर्स को तो कुछ इंटीग्रल इनपुट मिल रहे हैं, है ना। इसको या तो माइनस वन मिल सकता है, जीरो मिल सकता है, वन मिल सकता है। बेसिकली Domain के लिए तो हमें ये मेक श्योर करना है ना, क्या मेक श्योर करना है कि Domain के लिए ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स जो है वो ग्रेटर देन और equal to minus one less than और इक्वल टू वन होना चाहिए। ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स की जो वैल्यूज है वो माइनस वन से वन के बीच में होनी चाहिए, सही बात है, माइनस वन से वन के बीच की होनी चाहिए वैल्यूज, है ना। और ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या वैल्यूज देता है, या तो माइनस वन देगा या जीरो देगा या वन देगा, इंटीग्रल आउटपुट देता है ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स। तो अब यहाँ पे बात उठती है कि भैया एक्स कहां से कहां तक हो सकता है, ये तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स के बारे में आपने बोल दिया माइनस वन से वन के बीच में हो, तो माइनस वन से वन के बीच में ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स क्या क्या हो सकता है। हाँ जी, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स इस इंटरवल में माइनस वन हो सकता है, जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, ठीक है। ये तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स की वैल्यू बताई गई है, एक्स की वैल्यू कहां से कहां तक है तो आप ध्यान से याद करो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स के बारे में, ठीक है। ये माइनस वन, जीरो, ये वन, यहां पे एक्स की वैल्यू मैं माइनस वन पुट कर सकता हूं, ठीक है, बट माइनस वन के लेफ्ट में नहीं जा सकता, क्योंकि माइनस वन के अगर लेफ्ट में गया तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर वैल्यू क्या दे देगा, माइनस टू वैल्यू दे देगा। अगर माइनस वन के लेफ्ट का कोई भी नंबर लिया तो उसका greatest integer minus two value देके ये sine inverse of minus two बन गया, जो कि डिफाइंड नहीं होने वाला है, ठीक है। तो अपने को जो वैल्यूज चाहिए वो माइनस वन या माइनस वन के राइट में चाहिए, और कहां तक जा सकते हैं, कहां तक जा सकते हैं, मैक्सिमम टू मैक्सिमम ये वन वैल्यू दे सकता है, मतलब आप x की वैल्यू ओपन ब्रैकेट टू तक चूज कर सकते हो। X की जगह 1.99 भी रखो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे, क्योंकि 1.99 भी रखा जाए तो 1.99 का भी ग्रेटेस्ट इंटीजर वन ही बना देगा ये, समझ में आई बात है? तो x की वैल्यू कहां से कहां तक रख सकते हैं, x belongs to close bracket minus one to open bracket two. Basically ये इनइक्वालिटी सॉल्व करी है हमने ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x के टर्म्स में कि अगर greatest integer of x minus one से वन के बीच में है तो x minus one से टू के बीच में हो सकता है। ठीक है, x की वैल्यू 1.99 तक जा सकती है, 1.99 रख दो x की जगह, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 1.99 1 बना देगा, sine inverse of 1 defined है। ठीक है, तो ये तो आ गई इसकी Domain कि this is the values of x। अब range सोचना है ना, range सोचोगे और क्लैरिटी मिलेगी आपको कि range का मतलब क्या हो गया कि ये आउटपुट क्या क्या देगा। तो आउटपुट टोटली इनपुट पे डिपेंड कर रहा है और इनपुट इसमें सिर्फ इंटीग्रल जा रहा है ना। तो यहाँ पे जो y belongs to range क्या क्या होने वाली है, range में देखो इनपुट क्या जा रहा है, जीरो जा रहा है, माइनस वन जा रहा है, वन जा रहा है। मतलब जो आउटपुट होगा वो या तो sine inverse of minus one जो angle मिलेगा वो आउटपुट हो जाएगा, या फिर sine inverse जीरो, या फिर sine inverse of one. This is the output guys. देखो जरा ध्यान से, ठीक है, इनपुट sine inverse या तो इनपुट माइनस वन है, ग्रेटेस्ट इंटीजर या तो माइनस वन वैल्यू ले सकता है, या फिर ये जीरो वैल्यू ले लेगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर तो इंटीग्रल आउटपुट देने वाला है, या फिर ग्रेटेस्ट इंटीजर वैल्यू वन दे देगा। तो इधर जो y होगा ना, y belongs to sine inverse of minus one मतलब minus pi by two, sine inverse of zero मतलब वो zero, sine inverse of one मतलब पाई बाई टू। तीन ही एंगल्स मिलेंगे, यही तीन एंगल्स मिल रहे हैं, minus pi by two, zero and pi by two. इसके आउटपुट में सिर्फ तीन वैल्यूज हैं, है ना, only three values in its output, only three values in its output. क्यों भाई, समझ में आ रही बात है लॉजिकली कि ऐसे तीन ही वैल्यू क्यों है? क्योंकि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x या तो माइनस वन हो जाएगा, या फिर ये जीरो हो जाएगा, या फिर वन हो जाएगा। आप x की वैल्यू कहां से कहां तक पुट कर सकते हो, माइनस वन से टू तक की सारी वैल्यूज पुट कर सकते हो, including minus one, but two को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं। 1.99 तक जा सकता हूं मैं, यहाँ पे 1.99 तक जाऊंगा तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 1.99 1 बन जाएगा, तो sine inverse of वन आ जाएगा आउटपुट। ठीक है, तो x की वैल्यू तो इसके बीच में पुट करी जा सकती है, पर जो आउटपुट आ रहा है वो आ रहा है तीन ही angles, minus pi by two, zero या फिर pi by two. Clear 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 clear. चलिए अगला सवाल, फिर से इसी टाइप का सवाल कि फाइंड Domain एंड range. ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है guys. Domain and range of fx is equal to cos inverse of greatest integer of x। फिर से वही कहानी हो गई कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x जो होना चाहिए वो तो माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। Greatest integer of x minus one से वन के बीच में। अब इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करोगे तो x minus one से टू के बीच में आ जाएगा, है ना। X की वैल्यू माइनस वन से टू के बीच में कुछ भी रखोगे तो इसके ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में ही आएगी, राइट। तो x माइनस वन से टू आ गया। अब आउटपुट जो है, इसके आउटपुट क्या हो जाएंगे, y belongs to, output क्या क्या हो जाएंगे, एक तो cos inverse of minus one हो सकता है, और cos inverse of zero हो सकता है, cos inverse of plus one हो सकता है, ठीक है। ये इसके आउटपुट में आ गए, है ना। ग्रेटेस्ट इंटीजर या तो माइनस वन वैल्यू ले ले, या जीरो वैल्यू ले ले, या फिर वन वैल्यू ले ले, यही इसके आउटपुट में होंगे। अब cos inverse of minus one क्या हो जाएगा, cos inverse of minus one angle मिलेगा अपने को पाई, क्योंकि cos पाई की वैल्यू माइनस वन, तो cos inverse minus one angle मिलेगा पाई। cos inverse zero सोचो क्या एंगल मिलेगा, जीरो नहीं मिलेगा, है ना, पाई बाई टू मिलेगा, क्योंकि cos pi by two is zero, तो cos inverse zero angle मिलने वाला है pi by two. Cos inverse of one सोचो क्या एंगल मिलेगा, cos inverse of वन, देखो cos zero one होता है तो cos inverse of one angle अपने को जीरो मिलने वाला है। ऐसा सोचो कि cos के किस एंगल पे cos theta one हो, cos theta one हो तो थीटा क्या होगा, तो थीटा जीरो होगा। तो cos inverse one will give you an angle and that angle is zero over here. तो इसके अंदर भी तीन ही आउटपुट आ गए range में, है ना, तीन टाइप के आउटपुट है range में, सिर्फ तीन नंबर से, Domain माइनस वन से टू के बीच में कुछ भी हो सकती है, ठीक है। चलिए कुछ और सवालों की तरफ बढ़ा जाए। अगला सवाल, find domain and range of, find domain and range of, तीसरा सवाल लेते हैं, sine inverse of f x is equal to sine inverse of signum of x, ठीक है। Sine inverse में क्या लिया है, सिग्नम ऑफ एक्स ले लिया। अब सिग्नम एक्स के बारे में सबको एक बात पता है, क्या पता है कि सिग्नम ऑफ पॉजिटिव नंबर्स, है ना, अगर कोई पॉजिटिव नंबर लिखा गया है जैसे सिग्नम ऑफ जीरो पॉइंट वन या फिर सिग्नम ऑफ थाउजेंड, ठीक है, जितने भी पॉजिटिव नंबर्स है उसके सिग्नम की वैल्यू वन ही होने वाली है। अगर जीरो डाला है इनपुट सिग्नम ऑफ जीरो तो वो जीरो ही रहेगा। अगर इनपुट अपन ने नेगेटिव नंबर डाला है, सिग्नम ऑफ कोई भी नेगेटिव नंबर ले लो, जैसे माइनस जीरो पॉइंट वन ले लिया या फिर माइनस थाउजेंड ले लिया, समझ में आ रही बात है, कोई भी नेगेटिव नंबर ले लोगे तो उसके सिग्नम की वैल्यू माइनस वन होगी। सिग्नम बहुत सिंपल फंक्शन है। सिग्नम के अंदर अगर x को आपने ग्रेटर देन जीरो वैल्यू रखी है, x की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो है तो सिग्नम वैल्यू दे देगा वन, और sine inverse को अगर वन मिलेगा तो ये बुरा नहीं मानेगा, है ना, वन से बड़ा मिल जाता तो बुरा मानता। अब अगर आप x की कोई भी वैल्यू रख दो, x की वैल्यू जैसे थाउजेंड भी रख दी मैंने यहाँ पे, तो ये सिग्नम ऑफ थाउजेंड बनेगा, और सिग्नम ऑफ थाउजेंड क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा, और sine inverse ऑफ वन बुरा नहीं मानेगा, है ना, sine inverse of one defined है, ठीक है। अगर x की जगह जीरो रखा तो वो सिग्नम ऑफ जीरो बन जाएगा, और x की जगह नेगेटिव नंबर रखा तो ये वैल्यू माइनस वन दे देगा, है ना। x की जगह जीरो रखोगे तो सिग्नम जीरो वैल्यू देगा, बट अगर नेगेटिव इनपुट रखा है तो ये वैल्यू माइनस वन दे देगा, ठीक है। तो इधर मेरे को ये बात समझ में आ रही है कि x तो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आ रही है। X की वैल्यू चाहे जीरो रखो, चाहे x की वैल्यू थाउजेंड रख दो, चाहे x की वैल्यू माइनस थाउजेंड रख दो, समझ में आ रहा है, सिग्नम तो वैल्यू या तो जीरो माइनस वन या वन ही देगा, है ना। सिग्नम तो वैल्यू जीरो माइनस वन या फिर वन ही देने वाला है। तो इसके अंदर इनपुट तो कोई भी रियल नंबर अपन रख सकते हैं, बट अगर आउटपुट के बारे में बात कर रहा हूं, इसका आउटपुट क्या होगा, मतलब इसकी range क्या होगी, है ना, आउटपुट that is range. तो आउटपुट क्या होने वाला है, क्योंकि या तो ये जीरो होगा तो sine inverse जीरो अपने को आउटपुट मिलेगा। अब sine inverse जीरो देख लो क्या वैल्यू होती है, या फिर ये वन होगा तो sine inverse वन हमें आउटपुट मिलेगा, या फिर ये माइनस वन होगा तो sine inverse of minus one output मिल गया, ठीक है। तो जो इसकी range में नंबर्स है वो या तो sine inverse जीरो या sine inverse वन या sine inverse minus one, मतलब कौन कौन से एंगल्स मिल गए, sine inverse जीरो जीरो हो गया, sine inverse one pi by two angle हो जाएगा, sine inverse of minus one minus pi by two angles हो गए। तो इसकी range में ये तीन नंबर्स आ गए, मतलब अगर y belongs to आपसे पूछा जाए तो y zero pi by two minus pi by two है ना, एफ एक्स की ये तीन वैल्यूज हैं, ठीक है। Domain तो कोई भी रियल नंबर हो सकता है, क्लियर है। वैसे ही आप cos inverse of signum x के बारे में खुद से सोच लोगे, है ना, cos inverse signum x के बारे में खुद से सोचना कि क्या इसकी Domain हो सकती है, क्या इसकी range हो सकती है, ठीक है। आगे समझो कि सपोज इस टाइप का क्वेश्चन दिया गया, find domain and range, find domain and range of f x is equal to sine inverse of e raise to the power x. Suppose ये दे दिया आपको sine inverse of e raise to the power x, इसकी Domain एंड range बताओ। सबसे पहले Domain के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हैं, ठीक है, कि Domain के लिए हमें ये बात समझ में आ रही है कि जो e raise to the power x है ना, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, अपने को पता है sine inverse के अंदर कुछ एक्सपोनेंशियल इनपुट डाला है, ये हमेशा लेस देन और इक्वल टू वन होना चाहिए, ये हमेशा लेस देन और इक्वल टू वन होना चाहिए। ये बात हमें समझ में आई है कि ये वन या वन से छोटा होना चाहिए और ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस वन होना चाहिए। ये भी बात हमें पता है कि यार माइनस वन से बड़ा होना चाहिए। बट एक्सपोनेंशियल फंक्शन को अगर आप पहचानते हो, अगर आप जानते हो, तो आपको पता है कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन हमेशा जीरो से बड़ा ही होगा, है ना। Exponential function is always greater than zero, है ना। We know, we know That e raise to the power x is always greater than zero, ठीक है, for all x belongs to real number. X की कोई भी वैल्यू रख दो, एक्सपोनेंशियल फंक्शन जीरो से बड़ा ही होने वाला है गाइस। तो इसको ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस वन बोल के इसकी तोहीन करना हो गया एक तरीके से, कि अपन बोल रहे हैं माइनस वन से बड़ा रहना, ये बोल रहा है अरे पागल मैं तो जीरो से बड़ा हूँ, माइनस वन से तो ऑलरेडी हूँ ही बड़ा, ठीक है, माइनस वन से बढ़ेगी क्या टेंशन ले रहे हो, मैं तो जीरो से बड़ा हूँ, मेरी टेंशन लो कि मैं कहीं वन से बड़ा ना भाग जाऊँ, e raise to the power x कहीं वन से ऊपर ना निकल जाए, तब दिक्कत हो जाएगी sine इनवर्स को। बाकी तो ये हमेशा जीरो से बड़ा ही नंबर है, है ना। तो जो e raise to the power x है वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो रहेगा, बट हमें चाहिए कि वन से छोटा रहे। E raise to the power x zero से तो हमेशा बड़ा रहेगा, sine इनवर्स के अंदर जीरो से बड़ी वैल्यू रख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसको, बट दिक्कत इधर आ जाएगी अगर ये वन से बड़ा निकल गया तो, वन से बड़ी वैल्यू यहाँ पे नहीं रख सकते। तो x को मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना रख सकते हो गाइज, यहाँ पे क्या समझ में आई बातें, इधर हमें यह समझ में आई कि x should be less than और इक्वल टू जीरो, x जीरो या जीरो से छोटा होना चाहिए, क्योंकि देखो ये जीरो पे वैल्यू वन ले लेगा। जब x को जीरो रखोगे तो e raise to the power x value ले लेगा one, e raise to the power zero one value ले लिया। तो x को मैं जीरो या जीरो से छोटा रखना चाहता हूं, है ना, x को जीरो या जीरो से छोटा रखा जाए, x जीरो से बड़ा नहीं हो सकता। अगर x जीरो से बड़ा हो गया तो e raise to the power वो वन से बड़ा निकल जाएगा। तो x less than और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ये इसकी Domain हो गई, ये इसकी Domain, जिसको अपन ऐसे लिख सकते हैं x belongs to minus infinity to zero close bracket, ये हमारी Domain का आंसर हो गया, ठीक है। X माइनस इंफिनिटी तक ले जाओ, फिर से सोचो, एनालाइज करो इन चीजों को कि क्या मैं x को माइनस इंफिनिटी तक ले जा सकता हूं, है ना। X को अगर अपन ने माइनस थाउजेंड भी रखें तो कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी ना है, e की पावर माइनस थाउजेंड तो वो जीरो से तो बड़ा ही नंबर है, जीरो से वन के बीच का नंबर है, राइट। और sine इनवर्स में माइनस वन से वन के बीच का कोई भी नंबर रखो कोई दिक्कत नहीं है, बट x जीरो से बड़ा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जैसे ही x जीरो हुआ यहाँ पे वन बढ़ गया, और अगर x जीरो से बड़ा हो गया तो इधर वन से बड़ा इनपुट चला जाएगा, और sine इनवर्स में वन से बड़ा इनपुट चला गया तो वो डिफाइन नहीं होगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये तो इसकी Domain हो गई। अब range के बारे में बात करें, range मतलब आउटपुट कहां से कहां तक मिलेंगे गाइस। आउटपुट पूरा इनपुट पे डिपेंड करता है, है ना। जब मैं range की बात कर रहा हूं मतलब मैं आउटपुट की बात कर रहा हूं कि range मतलब आउटपुट कहां से कहां मिलेगा। आउटपुट पूरा इनपुट पे डिपेंड करेगा कि इनपुट मिनिमम टू मिनिमम कितना जा सकता है। आप बोलोगे sir input minimum to minimum zero जा सकता है, ठीक है, जीरो के करीब जा सकता है, जीरो एग्जैक्टली होगा नहीं बट, है ना, ये जीरो के करीब जा सकता है।
जीरो के करीब जा सकता है बट जीरो होगा नहीं है, है ना। जब x माइनस इन्फिनिटी भेजोगे तो ये जीरो के बहुत क्लोज होगा, बट एग्जैक्ट जीरो थोड़ी ना होगा। तो minimum to minimum sine inverse zero है ना, या फिर और मैक्सिमम टू मैक्सिमम कहां तक जा सकता है ये, sine inverse ऑफ वन, ये मैक्सिमम वैल्यू है। तो इसके जो आउटपुट हो गया वो minimum sine inverse zero, maximum जो e raise to the power x की वैल्यू आ सकती है वो वन आ सकती है, है ना, क्योंकि x को अपन ने लेस देन और इक्वल टू जीरो बोला है, x को लेस देन और इक्वल टू जीरो बोला है तो max to max sine inverse one तक जा सकता है। तो ये बन जाएगा zero to pi by two, pi by two पे close bracket, that will be our answer. ये इसकी range हो गई, मतलब ये sine inverse e raise to the power x अपने को angle देने वाला है ओपन ब्रैकेट जीरो से close bracket pi by two के बीच में। क्लियर है इतनी बात है, है ना। This is the domain and range of this sine inverse of e raise to the power x. Okay, वैसे ही अगर cos inverse of e raise to the power x पूछ लिया जाए, है ना, find domain and range of y is equal to cos inverse of e raise to the power x। Domain के बारे में आप फिर से आप वही बात बोलोगे, कौन सी बात, कि we know कि e raise to the power x zero से तो बड़ा ही होता है, तो हमें ये टेंशन नहीं कि ये माइनस वन से छोटा निकल रहा है, ये टेंशन नहीं है, जीरो से तो बड़ा ही होता है। But we need to make sure, है ना, हमें बस ये ध्यान रखना है कि ये वन से बड़ी वैल्यू ना निकल रहा है। तो वन से बड़ी वैल्यू ना निकले हैं मतलब x less than और इक्वल टू जीरो हो, मतलब यहाँ पे फिर से Domain तो वही सेम आ गई, minus infinity to zero close bracket, ये हमारा Domain आ गया कि x माइनस इन्फिनिटी से जीरो तक की वैल्यूज हो सकती है। ठीक है, अब रही बात range की, range इसके बीच कहां से कहां तक है, है ना। हमें पता है कि e raise to the power x range निकालने के लिए देखो अलग अलग अप्रोच हो सकती है ना। एक अप्रोच ऑब्जर्वेशनल अप्रोच रहती है, तो range की मैं आपको अलग अलग अप्रोच बता देता हूं, है ना। Range, ठीक है, अप्रोच वन, पहली अप्रोच समझो कि एक तो ये तरीका हो गया range समझने का इसका, कि हमें पता है e raise to the power x, e raise to the power x क्या है, ग्रेटर देन तो जीरो है but less than और इक्वल टू वन है। ठीक है, हमें ये बात पता है कि e raise to the power x greater than तो जीरो है, लेस देन और इक्वल टू वन है। अब कॉस इनवर्स लेना है अपने को इसका, है ना। मैं क्या लेना चाह रहा हूं, cos inverse of e raise to the power x। तो अगर मैंने इसको इनवर्स के अंदर बंद किया तो इसको भी इनवर्स के अंदर बंद कर देते हैं, इसको भी इनवर्स के अंदर बंद कर देते हैं। बस फर्क इतना रहेगा कि इनइक्वालिटी पलट जाएगी। इनइक्वालिटी इसलिए पलट रही है क्योंकि कॉस इनवर्स एक डिक्रीजिंग फंक्शन है, तो इनइक्वालिटी पलट गई। देखो है ना। इसको cos inverse के अंदर बंद किया तो cos inverse of e raise to the power x is greater than और इक्वल टू तो cos inverse 1 and less than cos inverse 0। Inequality पलटेगी, क्यों पलटेगी? क्योंकि डिक्रीजिंग फंक्शन है। और देखो जरा cos inverse 1 की वैल्यू क्या होती है, cos inverse 1 की वैल्यू 0 होती है, है ना। तो इधर तो इक्वालिटी है ग्रेटर देन और equal to cos inverse 1 which is greater than और equal to 0 and less than cos inverse 0, cos inverse 0 pi by 2 हो गया, ठीक है। तो मतलब ये जो range होगा y belongs to, y belongs to close bracket 0 से open bracket pi by 2, ठीक है, ये इसकी range आ गई, है ना। क्या क्लियर है? एक तो ये अप्रोच हो गई range सोचने की, देखो कि e raise to the power x 0 से 1 के बीच में है, इसका इनवर्स ले लिया, इनइक्वालिटी बदल गई, यहाँ पे ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 हो गया, यहाँ पे इक्वालिटी नहीं है, ध्यान रखना e raise to the power x equal to 0 मत कर देना, क्योंकि इक्वल टू 0 होता नहीं है e raise to the power x, ठीक है। E raise to the power x को इक्वल टू 0 मत कर देना, इसको बोलना ग्रेटर देन 0, क्योंकि एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, 0 से हमेशा बड़ा रहेगा, बट लेस देन और इक्वल टू 1 करना है। इनवर्स ले लिया, इनवर्स ले लेंगे तो इनइक्वालिटी पलट जाएगी, देखो पलट गई इनइक्वालिटी, लेस देन और इक्वल टू जाएगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू हो गया, यहाँ पे देखो इनइक्वालिटी पलट गई, ठीक है, ऐसा हो गया। तो less than cos inverse 0 की वैल्यू क्या होती है, पाई बाय 2 होती है, कॉस इनवर्स 1 की वैल्यू 0 होती है, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 लेस देन पाई बाय 2। ये तो एक पहली अप्रोच हो गई। दूसरी अप्रोच 2 समझो, approach 2 of understanding the same thing. Approach 2 भी कुछ इसी प्रकार की है, बट थोड़ा सा और लॉजिकल हो जाती है अप्रोच 2 कि अगर मैं देखना चाहूं तो y का क्या क्या हो सकता है, y cos inverse 0 तक जा सकता है, है ना, जब x माइनस इन्फिनिटी जाएगा तो y cos inverse 0 तक जाएगा, y cos inverse 0 तक जा सकता है, और मैक्सिमम टू मैक्सिमम तक y cos inverse 1 तक जा सकता है, ठीक है। और cos inverse 0 की वैल्यू क्या हो गई, cos inverse 0 की वैल्यू पाई बाय 2 हो गई, और cos inverse 1 की वैल्यू क्या हो गई, 0 हो गई। तो ये तो अचीव कर सकता है ना, है ना, cos inverse 1 ये तो अचीव कर सकता है, e raise to the power x 1 हो सकता है, तो ये तो अचीवेबल है, बट ये अचीवेबल नहीं है, है ना। ये अप्रोचिंग का साइन लगाना ज्यादा सही रहेगा कि y is approaching towards cos inverse 0। तो y देखो पाई बाई 2 तक भी अप्रोच कर रहा है, 0 तक भी अप्रोच कर रहा है, मतलब इसकी कहां से कहां तक हो जाएगी, 0 से पाई बाई 2 तक। तो वही बात है, अप्रोच 2 इज नॉट डिफरेंट, बस वही बात होगी। चलो हटा ही देते हैं अप्रोच 2 को, ताकि आप कंफ्यूजन में ना रहे किसी भी एंगल से, ठीक है। एक बात समझना जरा कि अगर मैं बोलता हूं कि x जो है वो वन बाई रूट टू से 1 है, ठीक है, अगर मैंने ये बोला x वन बाई रूट टू से 1 है, और आपसे पूछूं कि बताओ cos inverse x किसके बीच में होगा, फिर cos inverse x किसके बीच में होगा, तो इनइक्वालिटी बदल देना, ठीक है। तो cos inverse x will be greater than और equal to cos inverse 1 देखो इसको कॉस इनवर्स में बंद कर दिया, इसको भी कॉस इनवर्स में बंद कर दिया, इनइक्वालिटी बदल चुकी है, ठीक है, यहाँ पे भी इनइक्वालिटी बदल गई है ना। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर x one by root two से वन के बीच में है तो cos inverse x will be greater than और equal to cos inverse one less than और equal to cos inverse one by root two, और cos inverse वन की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो cos inverse x जो हमें एंगल्स देगा वो जीरो से cos inverse one by root two मतलब पाई बाई फोर, जीरो से पाई बाई फोर के बीच के एंगल्स देगा। अगर x one by root two से वन के बीच में है तो cos inverse x zero से पाई बाई फोर के बीच के एंगल्स दे रहा है, क्योंकि जब इनवर्स लोगे तो इनइक्वालिटी चेंज है ना। रीजन लिख देना, यहां इनइक्वालिटी बदली है ना, inequality changed because cos inverse x is decreasing function. Decreasing function होता है ना, इसके अंदर जैसे जैसे इनपुट बढ़ाओगे आउटपुट कम होता चला जाएगा, ठीक है। वो देख भी सकते हैं कि cos inverse zero की वैल्यू क्या होती है, ठीक है, cos inverse zero की वैल्यू पाई बाई टू होती है, है ना, cos inverse zero pi by two, फिर cos inverse one की वैल्यू जीरो हो गई, है ना, क्लियर है, ओके। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि अगर x, यही एग्जांपल लेता हूं वन बाई रूट टू से वन, और आपसे पूछा जाए कि बताओ फिर sine inverse x किस इंटरवल में होगा, तो sine inverse x will be less than और equal to sine inverse one. इसमें देखो इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ा, इसमें इनइक्वालिटी में कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि ये तो कैसा है, इंक्रीजिंग फंक्शन है। अगर इनपुट इंक्रीज कर रहे हो तो आउटपुट भी इंक्रीज हो रहा है। तो sine inverse x is greater than और equal to sine inverse one by root two, मतलब पाई बाई फोर से तो बड़ा रहेगा ये, and less than और equal to sine inverse one मतलब पाई बाई टू से छोटा रहेगा। तो ये sine inverse x की range हो गई है ना। No change in inequality, no change in inequality, ठीक है, because it is an increasing function. Are we clear? तो sine inverse x cos inverse x के बारे में बातें क्लियर है कि sine inverse x जो है इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, cos inverse x जो है वो डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, sine inverse x जो होता है वो ऑड फंक्शन होता है, राइट। cos inverse x जो है वो नीनो फंक्शन होता है, ना ही इवन ना ही ऑड फंक्शन है ये। cos inverse में अगर नेगेटिव एंगल्स डालोगे तो वो सेकंड क्वाड्रेंट के एंगल देगा पाई बाई टू से पाई के बीच में। Cos inverse of minus one by root two एक सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल मिलता है, ठीक है। Sine inverse of minus one by root two एक फोर्थ क्वाड्रेंट का एंगल मिलेगा। तो ये सारी बातें अभी तक हमने डिस्कस करी है, मोटा मोटा अभी तक sine inverse x and cos inverse x के बारे में हमने डिस्कशन किया है, ठीक है। अब चलिए tan inverse x की तरफ चलते हैं। tan inverse x की तरफ चलने से पहले अपन tan x के बारे में समझ लेते हैं कि f x is equal to tan x.
इसका graph कैसा रहता है। तो अगर ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बीच में बात करूं बच्चा लोग, ऑल रियल नंबर से ऑल रियल नंबर के बीच में इसका graph कुछ इस प्रकार का रहता है। देखो जीरो पे जीरो हो जाता है, पाई बाय टू पे इन्फिनिटी को भागता है, माइनस पाई बाय टू पे माइनस इन्फिनिटी को भागेगा, ठीक है। जीरो पे जीरो और पाई बाय टू पे ये प्लस इन्फिनिटी को भागता है और माइनस पाई बाय टू पे ये माइनस इन्फिनिटी को भागेगा, ठीक है। इस तरीके का graph रहता है f x is equal to tan x का, जो मैंने बनाया है सिर्फ माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में। फिर रिपीटेटिव graph रहता है, अगर ऑल रियल नंबर के लिए बात करूं तो रिपीटेटिव graph रहने वाला है, ठीक है। बट अगर हमको इसको वन वन एंड ऑन टू बनाना है तो फिर से इसकी Domain range को अपन लोग रिस्ट्रिक्ट करेंगे, है ना, रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा इसकी Domain एंड range फिर से, ठीक है। ओके ओके ओके, हाँ जी, सुनना जरा ध्यान से बातों को कि Domain एंड range को हमें रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा। मतलब अब इसकी Domain अपन बनाएंगे माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। अब मैं जो इसके अंदर एंगल्स पुट करूंगा वो माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, दोनों पे ओपन ब्रैकेट, एंड range इसकी जो कोडोमेन है वो डिफाइन कर दिया ऑल रियल नंबर। सुनना जरा कि यहाँ पे जो इनपुट है वो माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू ओपन क्यों रखा गया है, क्योंकि पाई बाय टू पे टेन एक्स डिफाइन नहीं होता है, माइनस पाई बाय टू पे भी टेन एक्स डिफाइन नहीं होता है। तो टेन एक्स की टेन एक्स के पर काट दिए कहां से, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में, ताकि फिर से ये one one and on to बन गया। बस ये आपने किया तो आपको टेन इनवर्स एक्स के बारे में सारी चीजें अपना आप पता चल जाएगी कि f x is equal to tan inverse x, जो हम इसका इनवर्स डिफाइन कर रहे हैं। इनपुट आउटपुट बदलेंगे सबसे पहले, है ना, सबसे पहले इनपुट आउटपुट बदलेंगे। यहां पे आउटपुट ऑल रियल नंबर थे, अब इसके लिए इनपुट ऑल रियल नंबर हो जाएंगे और आउटपुट यहाँ पे माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, देखो जो इसके लिए इनपुट था माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, वो इसके लिए आउटपुट हो जाएगा वो minus pi by two to pi by two, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पता होना चाहिए हमें कहां से कहां तक डिफाइंड है। Sine इनवर्स एक्स के अंदर x माइनस वन से वन के बीच में ही रख सकते थे, कॉस इनवर्स एक्स के अंदर x माइनस वन से वन के बीच में ही रख सकते थे, बट टेन इनवर्स एक्स के अंदर x कोई भी रियल नंबर पुट कर सकते हो, क्योंकि टेन एक्स के जो आउटपुट है ना, और टेन एक्स का आउटपुट क्या है, हर रियल नंबर है, every real number is the output of tan x, that will be the input of tan inverse x. Feel आ गई, ठीक है। और इसकी जो इनपुट एंगल्स है, एंगल्स को तो अपन ने रिस्ट्रिक्ट कर दिया ना, एंगल्स यहाँ पे माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में, अब वो इसका आउटपुट है टेन इनवर्स एक्स का, ठीक है। तो इसका graph बनाते हैं। Graph बनाना बहुत ही सिंपल, graph के लिए आपको फील आ गई होगी चीजों की अब तक, ठीक है। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस बना दिया है ना। Graph बनाना है तो वाई एक्सिस पे अब हम लोग माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू तक के एंगल्स रखेंगे, ठीक है, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू।
ओके गाइस, ये रख दिया। graph हमारा इसी के बीच में रहेगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, है ना, मिनिमम टू मिनिमम यहाँ तक जाएगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम यहाँ तक जाएगा, बाउंडेड फंक्शन रहेगा फिर से, ठीक है, क्योंकि देखो आउटपुट इसके जो है बाउंडेड है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में। ओके, जीरो पे जीरो ही होता है। जब x इंफिनिटी जाएगा तो tan inverse infinity pi by two को अप्रोच करेगा। देखो है ना, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें कि tan inverse of infinity will approach towards pi by two, क्योंकि tan of pi by two approaches towards infinity, tan of pi by two infinity को अप्रोच करेगा तो tan inverse infinity pi by two को अप्रोच करेगा, ठीक है। tan inverse zero zero के ही इक्वल होता है, क्योंकि tan zero zero होता है तो tan inverse zero भी जीरो के ही इक्वल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो पे तो जीरो है, जब इंफिनिटी जाएगा तो ये पाई बाई टू को अप्रोच किया, और इधर जब x माइनस इंफिनिटी जाएगा तो ये माइनस पाई बाई टू को अप्रोच करेगा, ठीक है। This is the graph of f x is equal to tan inverse x. This is the graph of f x is equal to tan inverse x. क्या चीजें नोट करी हमने graph के बारे में? माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में graph है, x माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी तक हो सकता है। जब x इंफिनिटी जाएगा तो tan inverse infinity pi by two को अप्रोच करेगा, जब x माइनस इंफिनिटी जाएगा तो tan inverse minus infinity minus pi by two को अप्रोच करेगा, है ना। तो ये फंक्शन कैसा दिखाई दे रहा है अपने को? क्या ऑड फंक्शन दिखाई दे रहा है क्या आपको? हाँ जी, ऑड फंक्शन है ये, क्योंकि symmetric about origin, it is symmetric about origin, origin है ना। ये ऑड फंक्शन है गाइस, सिमेट्रिक है क्योंकि ओरिजिन के अबाउट, साइन इनवर्स एक्स की तरह ये भी एक ऑड फंक्शन है। मतलब जब इसके अंदर इनपुट पॉजिटिव रख रहे हो ना, जैसे tan इनवर्स ऑफ वन के बारे में बात करूं तो tan inverse of one pi by four angle दे देगा, बट अगर tan inverse of minus one के बारे में बात किया जाए तो वो minus pi by four angle दे रहा है। तो देख लो ना, जब इनपुट को नेगेटिव किया तो आउटपुट भी नेगेटिव हो गया। Tan inverse of minus x is equal to minus tan inverse x, ठीक है। तो ये किस टाइप का फंक्शन हो जाएगा? ऑड फंक्शन हो जाएगा। अच्छा, इसको क्या इंक्रीजिंग बोलोगे कि डिक्रीजिंग बोलोगे? इसको अपन इंक्रीजिंग फंक्शन बोलेंगे, क्योंकि दिख रहे हैं जैसे जैसे राइट जा रहे हैं graph ऊपर बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है। X की वैल्यू बढ़ रही है तो y की वैल्यू भी बढ़ रही है, तो इंक्रीजिंग फंक्शन है। दूसरा तरीका इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग चेक करने का, वो तरीका ये रहता है कि किसी भी पॉइंट पे tangent बना लो, और अगर वो tangent एक्यूट एंगल बना रही है, tan थीटा मतलब पॉजिटिव है, एंगल एक्यूट बना रही है वो tangent मतलब tan थीटा पॉजिटिव है, तो इस वजह से ये इंक्रीजिंग हो गया है ना, tan थीटा पॉजिटिव मतलब dy by d x positive, ठीक है। तो कहीं पे भी tangent बनाओगे तो एक्यूट एंगल बना रही है tangent, इसलिए this is an increasing function. Okay, तो ये बातें थी tan इनवर्स एक्स के बारे में। अब इसका graph देख लिया जाए। देखो, this is the graph of this tan inverse x, है ना। तो f x is equal to tan inverse x का graph है ये।
अच्छा ये तो कॉट इनवर्स एक्स पे चला गया। अच्छा पीछे चलो, पीछे पीछे पीछे, हाँ ये रहा, ठीक है। This is the graph of f x is equal to tan inverse x, जिसके अंदर x can be any real number, मतलब ये ऑल रियल नंबर से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में डिफाइंड फंक्शन है। यहाँ पे इनपुट कोई भी रियल नंबर हो सकता है, बट जो आउटपुट है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में डिफाइंड है। इसको आर्क टेन एक्स बोले या टेन इनवर्स एक्स बोले। इसके बारे में कुछ बातें कि tan inverse x is monotonic increasing, हमेशा मोनोटोनिक इंक्रीजिंग रहेगा। And this is the mirror image of the graph of tan x, of course, ठीक है। टेन एक्स के graph and tan inverse x के graph मिरर इमेज होते हैं एक दूसरे के अबाउट ना। ये देखो, ये टेन एक्स का graph हो गया, ये टेन इनवर्स एक्स का graph हो गया। अगर y is equal to x line आप बनाओगे तो y is equal to x के अबाउट ये दोनों मिरर इमेज आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो वो तो होगा ही, ऑब्वियस सी बात है, अगर inverse functions है तो एक दूसरे के मिरर इमेज होंगे ही, है ना, सिंपल, ठीक है। हाँ, it is an odd function, ये एक ऑड फंक्शन है, सही बात है। It is a continuous function, ठीक है, पीरियोडिक तो नहीं है, बाउंडेड फंक्शन है, ठीक है। तो ऑड फंक्शन, ये वाला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लिया जाए, ठीक है। टेन इनवर्स ऑफ माइनस वन की वैल्यू पूछूं तो आप वो माइनस टेन इनवर्स वन के इक्वल बता दोगे, which is equal to minus pi by four. Tan inverse of minus one is equal to minus tan inverse one, that will be equal to minus pi by four, ठीक है। वो माइनस पाई बाई फोर के इक्वल वैल्यू देगा। Are we clear? ठीक है, तो आज के लिए अपन कहानी यहीं पे खत्म करते हैं, क्योंकि ज़्यादा लंबा ना रखते हुए सेशन को आगे हम कॉट इनवर्स एक्स और उसके बारे में हम आगे के Lectures में बात करने वाले हैं, ठीक है। कॉट इनवर्स एक्स के बारे में बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में sec inverse x, cosec inverse x, उन सब के graph के बारे में चर्चा करी जाएगी। बट आज की क्लास का आपका सिंपल सा होमवर्क ये है, ठीक है, ज़्यादा होमवर्क नहीं है, होमवर्क इतना सा है कि नोट्स बना लेना। अभी तक हमने जो जो बातें पढ़ी है उन सबके नोट्स बना लिए जाए, ठीक है। बाकी नेक्स्ट क्लास में आगे भी हम और Inverse Trigonometric Functions के बारे में जान लेंगे, तो उसकी Domain range के ऊपर मिक्स्ड क्वेश्चन करने वाले हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशंस रहने वाले हैं आगे वाले, ठीक है। तो आज की क्लास का होमवर्क क्या है आपका? होमवर्क सिंपल सा इतना सा है, ठीक है। Domain and range, domain range and graph भी, एंड graph, graph भी बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, बहुत ज्यादा। Graph of sine inverse x, cos inverse x and tan inverse x. क्या करना है वो तो आपने ऑलरेडी नोट्स डाउनलोड कर लिए होंगे, सब सारी चीज़ें मिल गई होगी, Domain range graph. But ये सारी चीज़ें ना एक बार खुद से लिख लेना, ठीक है। नोट्स बंद करना, रफ कॉपी खोलना, रफ कॉपी खोल के पहले तुम sine इनवर्स एक्स की Domain range graph बना देना, फिर कॉस इनवर्स एक्स की Domain range graph बना देना, फिर टेन इनवर्स एक्स के लिए भी ऐसा कर देना। अगर ये कर दिया मतलब आज का काम खत्म, उसके बाद में हम नेक्स्ट क्लास में आगे के लिए प्रोसीड करने वाले हैं। तो आई होप कि आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिल चुकी हो कि Inverse Trigonometric Function किस तरीके से डिफाइंड होते हैं। तो इतनी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ और इतनी ही अच्छे से क्लैरिटी के साथ हम आगे भी बढ़ेंगे, ठीक है। तो thank you everybody for being a part of this class. See you in the next class. Till then, this is your maths teacher Kundan Mankar signing off. Tata, bye bye, have a great day.